Hello my dear friends, नमस्कार, वणक्कम, सत श्री अकाल, आदाब, अर्ज़ सलाम भाई का। Welcoming you to the most daring, dashing and the unique platform जो कि है Rankers। मैं संदेश सर आपके सामने लेके आ रहा हूं एक जबरदस्त टॉपिक जिसका नेम है न्यूरल कंट्रोल एंड Coordination। आपने लाइफ प्रोसेसेस वाला लेक्चर देखा होगा जो पहले अपलोड हुआ है। उम्मीद करता हूं कि सबको लेक्चर पसंद आया होगा, सबने सिस्टमेटिक नोट्स बनाए होंगे, ये तुम्हें CHS एग्जाम में डेफिनेटली हेल्प करेंगे। ऑलराइट, तो सब में पहले स्टार्ट करते हैं इसका नेम जस्टिफिकेशन, ऐसा नाम क्यों दिया गया है इस चैप्टर को, न्यूरल कंट्रोल एंड Coordination। हमारे इसमें पूरे बॉडी को जो कंट्रोल करती है वो है नर्वस सिस्टम, जो ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व्स, इन सब चीजों से बनी है। ये पूरे बॉडी को क्या करती है, कंट्रोल करती है। और वही सारे बॉडी के अंदर क्या है, Coordination है। क्या है? Coordination, मतलब तालमेल। कौन सा मेल? तालमेल है। इसका मतलब क्या कि मेरी दोनों आंखें साथ में ब्लिंक कर रही है, तो दोनों आंखों में क्या है, तालमेल है। कभी-कभी मैं चाहूं तभी एक आंख ही ब्लिंक होगी, राइट? That means दोनों आंखों के ब्लिंकिंग में भी तालमेल है। मैं जो सोच रहा हूं वो मैं बोल रहा हूं, इसमें भी तालमेल है, इसमें भी Coordination है। जब मैं चल रहा हूं तो दोनों पैरों के बीच में भी Coordination है। तो ये तालमेल कैसे एस्टैब्लिश किया जाता है, ये हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। All right, my dear friends, so get ready for this particular chapter, interesting chapter जो कि है न्यूरल कंट्रोल एंड Coordination। अब जो है यहां पर तुम्हें देखने मिलेगा नेक्स्ट पर्टिकुलर चीज, ये हमारा मस्त सा ब्रेन है। ब्रेन में अलग-अलग एरियाज होते हैं, क्रिएटिविटी वाला अलग एरिया होता है, हम जो सोच रहे हैं उसको बोलने के लिए अलग एरिया होता है, ओके, इंटेलिजेंस का अलग एरिया होता है। तो ये सारे एरियाज के बारे में भी हम पढ़ेंगे। इतना मैजेस्टिक, इतना मैजिकल ह्यूमन ब्रेन है। देन जो है इस पर्टिकुलर ब्रेन के बारे में पूरे डिटेल्स हम पढ़ने वाले हैं। ये मैं जब आए आगे आएगा कंसेप्ट तब तुम्हें डिटेल में बताऊंगा। देन द नेक्स्ट वन, ये सारी चीजें आएगी। अभी जो है स्टार्ट करते हैं with the basic concepts. Basic concept से स्टार्ट करते हैं। हमारे जो पर्टिकुलर चैप्टर का नेम है यहां पर, the chapter is Neural control and coordination. क्या नाम है? Neural control and coordination, neural control and coordination. अब जो है इस चैप्टर के अंदर सब में पहले हम पढ़ेंगे, जैसे कि हमने पढ़ा था एक्सक्रीटरी सिस्टम, उसके अंदर किडनी इंपॉर्टेंट थी। किडनी किससे बनी हुई है? किडनी सेल से। कि वो किडनी सेल को हम क्या बोलते हैं? नेफ्रॉन। क्या बोलते हैं? नेफ्रॉन। और वही अगर नर्व सेल पूछा जाता है तो नर्व सेल क्या होता है? Neuron. Nerve cell is neuron. Neuron जो है ये होता है द नर्व सेल। इससे हमारी पूरी नर्वस सिस्टम बनती है, ब्रेन बनता है, स्पाइनल कॉर्ड बनती है। किससे? न्यूरॉन से। अब जो है इस पर्टिकुलर न्यूरॉन का हम देखेंगे स्ट्रक्चर, इसका कैसे स्ट्रक्चर होता है वो हमें देखना है, न्यूरॉन स्ट्रक्चर। अब न्यूरॉन के बारे में हमें पढ़ना है, न्यूरॉन द नर्व सेल। अब मैं यहां पर ड्रॉ करने जा रहा हूं एक पर्टिकुलर न्यूरॉन, ऐसे पर्टिकुलर ब्रांचेस के साथ में मैं ड्रॉ कर रहा हूं एक न्यूरॉन। अब जो है यहां पर तुम्हें देखने मिलेगा अलग-अलग से लेबल्स इसके अबाउट द न्यूरॉन। अब हमारे बॉडी में जैसे हेड वाला रीजन है, नेक वाला रीजन है, बॉडी वाला रीजन है, बॉटम रीजन है, वैसे इसके भी पार्ट्स होते हैं। इसका ये वाला जो पार्ट है इसको हम बोलेंगे हेड रीजन। कौन सा रीजन? Head region. ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे, ये वाले पार्ट को हम बोलेंगे नेक रीजन, गर्दन वाला रीजन। देन ये जो पूरा पोर्शन है इसको हम बोलेंगे बॉडी। कौन सा? बॉडी वाला पोर्शन। और आखिरी में आएगा इसका टेल पोर्शन। कौन सा पोर्शन? टेल वाला पोर्शन। अब हम हेड को क्या-क्या नाम देते हैं। हेड को जो साइंटिफिक नेम है वो है सोमा, दूसरा नाम है पेरिकैरियन, पेरिकैरियन, इसी को बोलते हैं सेल बॉडी, सेल बॉडी, या इसी को बोलते हैं साइटॉन। क्या बोलते हैं? साइटॉन। ये पूरे हेड को नाम दिया गया है। अब इस हेड में कौन-कौन सी चीजें आती है, जैसे बीच में हमें गोल में गोल, गोलम गोल, यहां पर देखने को मिल रहा है ये वाला न्यूक्लियस। क्या है? न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के आसपास ऐसे ग्रैन्यूल्स मिलेंगे, दानेदार चीजें मिलेगी। ये ग्रैन्यूल्स को हम कहते हैं निसल्स ग्रैन्यूल्स।
क्या कहते हैं? निसल्स ग्रैन्यूल्स ऐसा कहते हैं। ऑलराइट, देन ये जो एक ब्रांच है, ये दूसरा ब्रांच, ये तीसरा, ये चौथा, ये ब्रांचेस जो ये मेन ब्रांच को हम कहेंगे डेंड्रॉन। क्या कहेंगे? डेंड्रॉन। और डेंड्रॉन के जो ब्रांचिंग्स और निकले हुए ऐसे फैले हुए बालों की तरह, ओके, कभी भी याद में रखो, ऐसा नागोबा वाला स्ट्रक्चर आया तो वो रहेगा नेफ्रॉन का, किडनी सेल का, और वही झिंझराती बालों वाली मंजुलिका आ गई तो वो स्ट्रक्चर किसका है? About the nerve cell neuron. ये डेंड्रॉन के जो ब्रांचेस है इसको हम कहेंगे डेंड्राइट्स। क्या कहेंगे? डेंड्राइट्स। तो ये सारी चीजें मिलके क्या बनता है? हेड बनता है। अब आए नेक वाले रीजन पे भाई लोग। नेक वाले रीजन में यहां पर इस तरीके का ऐसा स्ट्रक्चर बनता है। ये नेक वाले रीजन को हम कहते हैं एक्सॉन हिलॉक। क्या कहते हैं? एक्सॉन हिलॉक ऐसा कहते हैं। उसके बाद में आते हैं बॉडी वाले रीजन पे। ये बॉडी वाले रीजन में ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये पूरे ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को हम कहेंगे एक्सॉन। क्या कहेंगे? एक्सॉन। और एक्सॉन के, एक्सॉन की जो मेम्ब्रेन रहती है उस मेम्ब्रेन को हम कहते हैं एक्सोलीमा। क्या कहते हैं? एक्सोलीमा ऐसा कहते हैं। अब इस एक्सॉन के ऊपर इस तरीके से ऐसे जो है कुछ कवरिंग्स रहेंगे, इस तरीके से ऐसे कवरिंग्स रहेंगे। ये पूरे जो कवरिंग है ये इसको हम बोलते हैं माइलिन शीथ। क्या कहते हैं? माइलिन शीथ ऐसा कहते हैं। ऐसा न्यूरॉन जिसमें माइलिन शीथ प्रेजेंट है उसको हम कहेंगे माइलिनेटेड न्यूरॉन। क्या कहेंगे? Myelinated neuron. अगर माइलिन शीथ एब्सेंट है तो उसको हम कहेंगे non myelinated neuron. Alright, then ये माइलिन शीथ किससे बनी हुई है, कौन से सेल से बनी हुई है? ये ऐसे सेल्स है यहां पर, ये सेल्स से बनी हुई है। ये सेल्स को हम कहेंगे शॉन सेल्स। कौन से सेल्स? शॉन सेल्स ऐसा कहेंगे। ये बन गया पूरा बॉडी वाला पार्ट। लेकिन अगर तुम बॉडी को ध्यान से देखो, कैसे देखो, ध्यान से देखो, तो इस माइलिन शीथ जहां पर एब्सेंट है, यहां पे माइलिन शीथ नहीं है, तो इस पॉइंट को हम कहते हैं नोड ऑफ रैनवियर।
नोड ऑफ रैनवियर, जहां पे माइलिन शीथ पूरी तरीके से एब्सेंट है, माइलिन शीथ इज एब्सेंट। फिर यहां पर एक्सॉन खत्म हुआ, क्या हुआ? खत्म हुआ, तो इसको हम कहेंगे एक्सॉन टर्मिनल। क्या कहेंगे? Axon terminal. अब एक्सॉन टर्मिनल से ऐसे बहुत सारे ब्रांचेस निकलेंगे, ये ब्रांचेस को हम कहेंगे आर्बोराइजेशन। क्या कहेंगे? आर्बोराइजेशन ऐसा कहेंगे। और इस आर्बोराइजेशन के यहां पर इस तरीके के ऐसे बटन लाइक स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं। ये बटन लाइक स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं सिनैप्टिक बटन्स। क्या कहते हैं? सिनैप्टिक बटन्स या फिर सिनैप्टिक नॉब, ऐसा इसको कहा जाता है। All right my dear friends, तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर है न्यूरॉन का। किसका? न्यूरॉन का। न्यूरॉन क्या है? एक नर्व सेल है। उसके हेड वाले पार्ट को क्या बोलते हैं? सोमा, पेरिकैरियन। सब में कॉमनली यूज होने वाला वर्ड सेल बॉडी या साइटॉन। हेड किससे बना हुआ है? न्यूक्लियस है, निसल्स ग्रैन्यूल्स है, मेन डेंड्रॉन है, उसके ब्रांचेस डेंड्राइट्स है। देन ये जो पर्टिकुलर नेक है, नेक किससे बनी हुई है? एक्सॉन हिलॉक से। ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर को हम कहते हैं एक्सॉन। एक्सॉन का जो मेम्ब्रेन होता है उसको हम कहते हैं एक्सोलेमा। देन ये शीथ है, इसको हम कहते हैं माइलिन शीथ। ऐसे न्यूरॉन जिसमें माइलिन शीथ प्रेजेंट है वो है माइलिनेटेड, जिसमें एब्सेंट है वो है नॉन माइलिनेटेड। माइलिन शीथ किससे बनी हुई है? शॉन सेल से बनी हुई है। जहां पर एक्सॉन खत्म होता है वो एक्सॉन टर्मिनल है, उसके ब्रांचेस निकलते हैं, उसको हम कहते हैं आर्बोराइजेशन। और एंड पे हमें मिलेंगे सिनैप्टिक बटन या नॉब्स। तो ऐसी है हमारी खुले बालों वाली मंजुलिका, जो कि है न्यूरॉन द नर्व सेल। ये डायग्राम मस्त से ड्रॉ कर लो सारे लोग। डन, ओके। अब बढ़ते हैं आगे की ओर। अब जो है आगे हमें लेना है एक कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट जिसका नाम है सिनैप्स। क्या नाम है? सिनैप्स। सिनैप्स, सिनैप्स के बारे में अगर बोला जाए तो it is distance between, distance between two successive neurons. एक के बाद एक आने वाले न्यूरॉन्स के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको हम बोलते हैं सिनैप्स। अब ऐसे कैसे? देखो, लेट सपोज हमने लिया ये वाला एज न्यूरॉन नंबर वन, ये है न्यूरॉन नंबर वन, पहला न्यूरॉन। ये है न्यूरॉन नंबर टू, दूसरा न्यूरॉन, एक के बाद एक आ रहे हैं, neuron number one and neuron number two. अब इसके बीच में यहां पर ये जो गैप है, इस गैप को हम कहते हैं सिनैप्स। क्या कहते हैं? सिनैप्स। तो ये जो गैप है इसको हम कहते हैं सिनैप्स। ये डिस्टेंस है दो एक के बाद एक आने वाले न्यूरॉन को। अब सिनैप्स के पहले जो न्यूरॉन आया, मतलब न्यूरॉन वन आया, इसको हमने नाम दिया प्री साइनैप्टिक न्यूरॉन। क्या नाम दिया? प्री साइनैप्टिक न्यूरॉन, क्योंकि ये न्यूरॉन सिनैप्स के पहले आ रहा है और ये न्यूरॉन नंबर टू सिनैप्स के बाद में आ रहा है, इसलिए हमने इसको बोला post synaptic, post synaptic neuron. ये उसके बाद में आ रहा है इसलिए इसको बोला पोस्ट साइनैप्टिक न्यूरॉन। अब यहां पे अगर तुम ध्यान से देखो तो यहां पर ये जो है एक मेम्ब्रेन है। प्री सिनैप्टिक न्यूरॉन की मेम्ब्रेन कौन सी रहेगी? प्री सिनैप्टिक मेम्ब्रेन। क्या रहेगी? प्री सिनैप्टिक मेम्ब्रेन रहेगी। और यहां पर सिनैप्स के बाद में आने, आने वाली ये जो मेम्ब्रेन है इसको हम कहेंगे post synaptic membrane. Post synaptic membrane ऐसा कहेंगे भाई लोग। अब देखेंगे सिनैप्स के पर्टिकुलर टाइप्स, सिनैप्स के प्रकार। सिनैप्स, सिनैप्स जो है इसके टाइप्स दो होते हैं। एक है जिसको हम कहेंगे केमिकल सिनैप्स, केमिकल सिनैप्स, और दूसरा वाला है उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रिकल सिनैप्स, इलेक्ट्रिकल सिनैप्स। अब जो केमिकल सिनैप्स है इसमें क्या होता है, इसमें pre and post synaptic membrane, pre and post synaptic membrane are not fused. ये एक दूसरे से फ्यूज नहीं होते। मतलब एक न्यूरॉन और दूसरे न्यूरॉन के बीच में क्या रहेगा? प्रॉपर गैप रहेगा। ये प्री सिनैप्टिक और ये पोस्ट सिनैप्टिक, ये मेम्ब्रेन इकट्ठा नहीं होते, फ्यूज नहीं होते। लेकिन इलेक्ट्रिकल सिनैप्स में उल्टा है। कैसा है? उल्टा। यहां पर जो है pre and post synaptic membrane, Pre and post synaptic membrane ये कैसी होती है? फ्यूज्ड। कैसी होती है? फ्यूज्ड। ये वाला पहला न्यूरॉन, ये वाला दूसरा न्यूरॉन, दोनों की मेम्ब्रेन यहां पर क्या हो गई है? फ्यूज हो गई है। क्या हो गई है? फ्यूज। यहां पर प्रॉपर गैप है, यहां पे कोई गैप नहीं है, ऑलमोस्ट पूरी तरीके से वो फ्यूज हो चुकी है। और क्योंकि ये फ्यूज हुई है तो चीजें फटाफट जाएगी, सिग्नल्स फटाफट पास होंगे, ओके, रैपिडली पास होंगे। और यहां पर गैप होने के वजह से जरूरत होती है किसकी? केमिकल्स की, रसायनों की जरूरत होती है। रसायनों के माध्यम से जो इंपल्स आएगा वो एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में जाएगा, क्योंकि वो केमिकल्स के मदद से जाएगा, इसलिए इसको नाम दिया है केमिकल सिनैप्स, जिसमें pre and post synaptic membrane not fuse, दोनों भी फ्यूज नहीं है। इलेक्ट्रिकल सिनैप्स में क्या होता है? दोनों भी मेम्ब्रेन क्या है? फ्यूज्ड है, पूरी तरीके से फ्यूज है, और फ्यूज होने के वजह से देयर इज क्विकर ट्रांसमिशन, चीजें फटाफट एक से दूसरे में जाएगी, रिस्पॉन्स जो है तुरंत मिलेगा। ऑलराइट, तो ये मैंने बताया सिनैप्स का कॉन्सेप्ट। अभी और हम लेंगे केमिकल सिनैप्स को थोड़ा डिटेल में। ऑलराइट बच्चा लोग, यस, इसको लिख के ले लो एवरीवन। लिखा सभी ने? मिटा दूं? मिट गया। अब जो है मैं बता रहा हूं यहां पे the concept of chemical synapse. Chemical synapse देखो, ये आया न्यूरॉन नंबर वन, न्यूरॉन नंबर वन आया रे आया। अब यहां पर जो है ऐसा एक बैग लाइक स्ट्रक्चर लगा रहता है, ये बैग लाइक स्ट्रक्चर को हम कहेंगे साइनेप्टिक बैग। क्या कहेंगे? Synaptic bag. यहां पर आ रहा है अपना न्यूरॉन नंबर टू, क्या आ रहा है? न्यूरॉन नंबर टू। ये आया न्यूरॉन वन, ये आया न्यूरॉन टू, न्यूरॉन टू। अब जो है इसके बीच में गैप है और ये जो खाली जगह रहेगी ये पूरी इसके अंदर, ये खाली जगह को नाम दिया जाता है साइनेप्टिक क्लेफ्ट। क्या नाम है? Synaptic cleft. क्लेफ्ट का मतलब होता है खाली जगह। अब इसके अंदर तुम्हें ऐसे राउंडेड स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। ये राउंडेड स्ट्रक्चर्स को हम नाम देते हैं साइनेप्टिक वेसिकल्स।
क्या नाम देते हैं? Synaptic vesicles. और इस साइनेप्टिक वेसिकल्स के अंदर, किसके अंदर? साइनेप्टिक वेसिकल के अंदर ऐसे केमिकल्स रहेंगे। ये केमिकल्स को नाम दिया जाता है न्यूरोट्रांसमीटर्स। क्या नाम दिया जाता है? न्यूरोट्रांसमीटर्स। ये क्या है? एक तरीके के केमिकल्स है, केमिकल्स है। अब क्या होगा, जब भी कहीं से भी स्टिमुलस आया, कहीं से भी बाहर से भी कोई एक्शन आई, तो वो अंदर न्यूरॉन में एंटर करेगी। एंटर करने के बाद ये जो सिनेप्टिक वेसिकल है ये बर्स्ट होगी। क्या होगी? बर्स्ट, मतलब फूट जाएगी। फूटने के बाद में उसमें से ये जो केमिकल्स है यहाँ पे, ये केमिकल्स ऐसे रिलीज होंगे, ये न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज होंगे और वो न्यूरोट्रांसमीटर को रिसीव करने के लिए दूसरे इस पे लगे रहते हैं रिसेप्टर। क्या रहते हैं? रिसेप्टर। रिसेप्टर उसको रिसीव करता है और उसको आगे बढ़ाता है और फिर आती है फाइनल एक्शन। क्या आती है? एक्शन। तो ये है केमिकल सिनेप्स का कॉन्सेप्ट। केमिकल सिनेप्स में केमिकल्स के जरिए चीजें ट्रांसफर हो रही है, इसलिए इसको केमिकल सिनेप्स बोला। सिंपल है। ये जो है न्यूरॉन नंबर वन, ये वाला न्यूरॉन नंबर टू, ये जो बैग है सिनेप्टिक बैग, खाली जगह सिनेप्टिक क्लेफ्ट, जो वेसिकल्स है राउंडेड स्ट्रक्चर सिनेप्टिक वेसिकल्स, उसके अंदर जो केमिकल है वो है न्यूरोट्रांसमीटर। जैसे ही सिग्नल आया रे आया तो ये हो जाएंगे बर्स्ट, फूट के वो रिलीज करेंगे ऐसे केमिकल्स, न्यूरोट्रांसमीटर, उसको रिसीव करने वाले रहेंगे रिसेप्टर, और चीजें आगे बढ़ेगी और फाइनल होगा अपना रिस्पॉन्स। हम कोई भी चीज को क्या देंगे? प्रॉपर रिस्पॉन्स देंगे। ऑलराइट बच्चा लोग, होप ये कॉन्सेप्ट तुम्हें समझ में आया होगा केमिकल साइनैप्स का। ऑलराइट, अब बढ़ते हैं अगले पर्टिकुलर पॉइंट की ओर। अब जो अगला कॉन्सेप्ट है हमारा, इसको ड्रॉ कर लो मस्त से, मिटा दे रहा हूं इसको, यस। अब जो है नेक्स्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो है रिफ्लेक्स एक्शन। क्या है? Reflex action. रिफ्लेक्स एक्शन के बारे में कुछ चीजें तुम्हें याद में रखनी है कि ये कैसी होती है, क्विक, फटाफट, ऑटोमेटिक, अपने आप, इनवॉलंटरी मतलब हमारे कंट्रोल में नहीं है ये एक्शन।
अब लेता हूं मैं एक केस, जैसे कि गरम तवा है, हॉट पैन, उसके ऊपर मैंने हाथ रखा और तुरंत मैंने हाथ पीछे ले लिया क्योंकि मुझे वो तवा कैसा लगा, गर्म लगा। दैट मीन्स मैंने हाथ पीछे ले लिया। तो ये एक्शन को हम क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्स एक्शन बोलेंगे। ऐसा क्या होता है इन फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में जिसके वजह से कि हम हाथ पीछे लेने का रिस्पॉन्स दिखाते हैं, उस प्रक्रिया को हम जानते हैं अभी। अब देखो, बाहर से जो भी एक्शन होता है उसको हम कहते हैं स्टिम्युलस। क्या कहते हैं? स्टिम्युलस। जैसे कि किसी ने तुम्हें सुई चुभोई, ओके, पिन प्रिक किया, अब मेरे को यहां पे सुई चुभोई गई तो ये एरिया जो है इसको हम बोलेंगे रिसेप्टर। क्या बोलेंगे? रिसेप्टर। ये वाला पार्ट बन गया रिसेप्टर। रिसेप्टर, रिसेप्टर मतलब कोई भी चीज को रिसीव करने वाला। जैसे शादी के बाद क्या दिया जाता है? रिसेप्शन। हम गेस्ट को रिसीव करते हैं और उनको बोलते हैं मस्त मस्त सा खाना खाओ, लेकिन बाद में मस्त भर के जो है हमें गिफ्ट दो और पैसा का पॉकेट दे दो। ऑलराइट, मतलब कोई भी गेस्ट को रिसीव करने वाले का फंक्शन को हम क्या बोलते हैं? रिसेप्शन। अगर तुम कोचिंग क्लासेस में जाते हो वहां पर कौन बैठी रहती है? रिसेप्शनिस्ट, क्योंकि वो आने वाले जो पर्टिकुलर कैंडिडेट्स हैं उनको रिसीव करती है, इसीलिए तो आने वाले स्टिमुलस को जिसने रिसीव किया वो क्या है? रिसेप्टर। अब ये रिसेप्टर जो है एक न्यूरॉन में एंटर करेगा, ये न्यूरॉन को हम कहेंगे सेंसरी न्यूरॉन, सेंसरी न्यूरॉन, या इसी को हम कहेंगे एफरेंट न्यूरॉन। कौन सा न्यूरॉन? एफरेंट न्यूरॉन ऐसा कहेंगे। और इसका काम क्या है कि जब भी स्टिमुलस हमारे नर्वस सिस्टम में एंटर करता है तो उसी स्टिमुलस को हम क्या बोलते हैं? इंपल्स। क्या बोलते हैं? इंपल्स। अब इसका काम है it carries impulse, carries impulse, carries impulse towards किसके पास? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास ये इंपल्स को लेके जाता है। और हमें पता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम में क्या रहेगा? ये ब्रेन रहेगा और ऐसा वाला रहेगा स्पाइनल कॉर्ड। क्या रहेगा? Spinal cord. अब ये जो इंपल्स है वो आ गया इधर सेंसरी या एफरेंट न्यूरॉन के जरिए। जैसे ही आया रे आया तो अब यहां पर जो न्यूरॉन्स रहेंगे, ये न्यूरॉन्स को हम कहेंगे एसोसिएशन न्यूरॉन, एसोसिएशन न्यूरॉन, या इसको हम कहेंगे इंटरमीडिएट न्यूरॉन्स, इंटरमीडिएट न्यूरॉन्स ऐसा इसको कहेंगे।
देन इनका काम क्या है, ये एनालाइज करते हैं कि एक्शन के बारे में सोचना है या नहीं। जैसे गरम तवे पे हाथ रखा और मैं सोचते बैठा कि मैं हाथ पीछे लूं या नहीं, तब तक मेरा हाथ जल जाएगा। तो ये न्यूरॉन्स डिसाइड करते कि भाई इस सिग्नल को ब्रेन के पास मत भेजो, इस पर्टिकुलर सिग्नल के ऊपर तुरंत एक्शन लिया जाए, अदरवाइज बंदे को डैमेज हो जाएगा। तो ये एनालिसिस करने का काम करते हैं और ये एनालिसिस करके जो है चीजें आगे भेजते हैं और आगे जिस न्यूरॉन के जरिए भेजा जाता है उस न्यूरॉन को हम कहेंगे मोटर न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन, या फिर इसको कहते हैं इफरेंट न्यूरॉन। कौन सा न्यूरॉन? इफरेंट न्यूरॉन ऐसा कहेंगे। इसका काम क्या है? इसका काम है it carries impulse, carries impulse, impulse को ये कहां लेके जाता है? Carries impulse away from CNS, central nervous system से दूर लेके जा रहा है, इस सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इंपल्स को दूर लेके जा रहा है। अब वही रिसेप्टर बनेगा इफेक्टर, क्या बनेगा? इफेक्टर। अब ये चीज आ गई इफेक्टर के पास और वही हाथ हमने पीछे खींचा, दैट मीन्स हमने क्या दिखाया? रिस्पॉन्स दिया, और हमने क्या दिखाया? एक्शन दिखाया। तो ये सारी चीजें होती है रिफ्लेक्स एक्शन में। ये चीजें एकदम क्विक होती है, फास्ट होती है, ऑटोमेटिक होती है, इसके बारे में सोचना नहीं पड़ता क्योंकि ब्रेन इन्वॉल्व नहीं है, ब्रेन के पास इसका सिग्नल जाता नहीं है। ऑलराइट, तो अगर पूछा जाए कि रिफ्लेक्स एक्शन में कौन-कौन सी चीजें आती है, तो इसके अंदर आएगा पहला वाला न्यूरॉन सेंसरी न्यूरॉन या एफरेंट न्यूरॉन, दूसरा वाला आएगा एसोसिएशन न्यूरॉन या इंटरमीडिएट न्यूरॉन, तीसरा वाला आएगा जो कि है motor neuron and efferent neuron, और आएंगे द रिसेप्टर एंड इफेक्टर। अब इसको अगर हम देखें तो शुरुआत रिसेप्टर से हुई, अंत इफेक्टर पे हुआ, तो सर्कल जैसा हो रहा है और सर्कल का ये वाला जो पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं? आर्क। क्या कहते हैं? आर्क। इसलिए इसको रिफ्लेक्स आर्क भी कहा जाता है। Alright my dear friends, okay, तो ये हुआ पूरा रिफ्लेक्स एक्शन का कॉन्सेप्ट। अब इसी को मैं बताने जा रहा हूं with the help of a particular diagram. एक डायग्राम के जरिए मैं इसको बताऊंगा। ऑलराइट, अब जो है डायग्राम के जरिए इसको बताने की कोशिश करेंगे।
यस, यहां पर देखो इसका डायग्राम, एवरीवन देखो, ये स्टिमुलस है, क्या है? स्टिमुलस। ये वाला जो है ये है स्टिमुलस। क्या है? स्टिमुलस। ये है स्टिमुलस। ये स्टिमुलस जब अंदर एंटर करता है तो क्या बनता है? इंपल्स। कौन लेके जा रहा है इसको? Sensory neuron. सेंसरी न्यूरॉन का दूसरा नाम क्या है? एफरेंट न्यूरॉन। किसके पास लेके जा रहा है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के पास, स्पाइनल कॉर्ड के पास। इसके अंदर है इंटरमीडिएट न्यूरॉन्स। वो एनालाइज करेंगे कि ब्रेन के पास सिग्नल नहीं भेजना है। फिर वो जाएगा मोटर न्यूरॉन के पास। मोटर का नाम है इफरेंट। क्या है? इफरेंट। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम से दूर लेके जा रहा है। फिर इफेक्टर के पास जा रहा है और हम क्या दे रहे हैं? प्रॉपर रिस्पॉन्स दे रहे हैं। I hope everybody is able to understand the concept nicely. Okay बच्चा लोग, सो फ्रेंड्स अभी हम पढ़ेंगे रिफ्लेक्स एक्शन का हमारे जीवन में क्या महत्व है। That means the importance of reflex action. Importance, importance of reflex action. क्या फायदा होता है इन एक्शंस के वजह से? सब में पहला फायदा, फायदा नंबर वन, पहला फायदा है कि जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड के अंदर नर्व्स है वो मैसेज ब्रेन तक पहुंचने दे-, पहुंचने नहीं देते। इसके वजह से क्या होगा कि ब्रेन के ऊपर जो लोड आ रहा है वो कम हो जाएगा। That means it reduces, it reduces overloading of brain. It reduces overloading of brain. Brain का, का, ब्रेन के पास सिग्नल नहीं जाता, डायरेक्टली मोटर न्यूरॉन के पास चला जाता है। Then the next one, second वाला पॉइंट है यहां पर कि हम जो है स्टिमुलस जो है इसको इमीडिएट रिस्पॉन्स दे पाते हैं, क्विक रिस्पॉन्स दे पाते हैं, इमीडिएट रिस्पॉन्स दे पाते हैं टू द स्टिमुलस। किसके वजह से? रिफ्लेक्स एक्शन की वजह से। और जो है it increases the chances of survival of organism. It increases the chances of survival of organism. मतलब मेरा हाथ जो गरम तवे पे था वो हाथ का नुकसान होने से बच गया, वो हाथ जलने से बच गया, इसलिए मैं सरवाइव किया, मैं जिंदा हूं, मुझे कोई डैमेज नहीं हुआ। तो रिफ्लेक्स एक्शन के वजह से जो भी ऑर्गेनिज्म है, जो भी जीव है, उसके जीने का टाइम बढ़ जाता है।
Alright, so this is about importance of reflex action. बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर। अब हम पढ़ेंगे types of reflex action. Reflex action के प्रकार, the types of reflex action, types of reflex action, types of reflex action. अब इसको पढ़ने के लिए दो तरीके के रिफ्लेक्स एक्शन रहते हैं। पहला वाला जो रिफ्लेक्स एक्शन है इसको हम कहते हैं अनकंडीशन्ड रिफ्लेक्स, अनकंडीशन्ड रिफ्लेक्स, और दूसरे वाले को हम कहते हैं कंडीशन्ड रिफ्लेक्स, कंडीशन्ड रिफ्लेक्स। अब इन दोनों के अंदर क्या डिफरेंस होता है उस चीज को समझते हैं। The unconditioned reflex and the conditioned reflex. जो अनकंडीशन्ड रिफ्लेक्स होता है ये बाय बर्थ आता है। कैसा आता है? बाय बर्थ, जन्म से ही आता है। जैसे कि for example blinking of eye, आंखों को मिचकाना, ब्लिंकिंग ऑफ आई। अब एक छोटा शिशु, एक छोटा बच्चा जब जन्मता है तो उसको बोलना पड़ता है क्या भाई तू आंखों को, पलके को झपका, ऐसा बोलना नहीं पड़ता, बिकॉज वो चीज उसमें इनबॉर्न है, बाय बर्थ है। तो ये इसको हम कहेंगे unconditioned reflex. Then the second example, breast feeding, breast feeding to newborn babies, to newborn babies. नए नए बच्चे जो जन्मते हैं तो उनको ये सिखाना नहीं पड़ता कि किस तरीके से मिल्क को, निपल को सक किया जाता है। वो अपने आप ये चीज जानते हैं क्योंकि ये रिफ्लेक्स कैसा है, इनबॉर्न है, बाय बर्थ है, इसको हम अनकंडीशन रिफ्लेक्स कहते हैं। लेकिन कंडीशन रिफ्लेक्स क्या होता है? Condition reflex acquired, acquired during lifetime, acquired during lifetime by previous experience, by previous experience. इसको हम जीते जीते ये चीजें सीख लेते हैं पहले वाले एक्सपीरियंस के बेसिस पे। अब ऐसे कैसे? सिंपल, पहला एग्जाम्पल है riding a bike, riding a bike. एक बाइक को जब हम चलाना सीखते हैं तो पहले हम देखते हैं कि ये ब्रेक है, ये क्लच सिस्टम है, ऑलराइट, ये गियर सिस्टम है। लेकिन बाद में जब हम चलाने लगते हैं, सारा बैलेंस सीखना पड़ता है, लेकिन बाद में जब हम चलाने लगते हैं तो अपने आप चीजें बैलेंस रहती है और हम क्लच, गियर, एक्सेलरेटर, ब्रेक सारी चीजें बराबर से अपने आप होते जाती है।
तो ये पहला एक्सपीरियंस जो है इसको सीखना पड़ता है और सीखने के बाद वो चीजें ऑटोमेटिक होती है। बाइक ले लो या फिर साइकिल ले लो, साइकिल चलाना भी पहले सीखना पड़ता है कि कैसे बैलेंस को मेंटेन करे, कैसे पेडलिंग करे, ये सारी चीजें सीखनी पड़ती है। लेकिन बाद में बैलेंस भी अपने आप मेंटेन हो जाता है और सारी चीजें सही से होने लगती है। Alright, then the next one is the particular typing. Typing इसका एक एग्जाम्पल है। टाइपिंग में पहले सारी चीजें ढूंढनी पड़ती है, अल्फाबेट्स ए का है, बी का है, सी का है, डी का है, कॉमा का है, लेकिन बाद में जब उसकी आदत हो जाती है तो वही चीज क्या बन जाती है, रिफ्लेक्स, चीजें फटाफट होने लगती है, ऑटोमेटिक होने लगती है। तो ये डिफरेंस है अनकंडीशन्ड एंड कंडीशन्ड रिफ्लेक्स का। ऑलराइट बच्चा लोग, लिख लिया इसको सभी ने। बढ़ते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट की ओर। अब नेक्स्ट वाला जो कॉन्सेप्ट है यहां पर वो है the covering, covering of central nervous system. CNS मतलब central nervous system. Central nervous system मतलब क्या कि हमारे पर्टिकुलर बॉडी के सेंटर में जो है, हमारे बॉडी के सेंटर में क्या है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड। दैट मींस इसके अंदर दो चीजें आती है, एक आता है द ब्रेन, एक आता है ब्रेन और दूसरा आता है spinal cord. Brain and spinal cord. इसके अराउंड क्या होती है, कवरिंग्स होती है। ये कवरिंग को हम नाम देते हैं, इन कवरिंग को नाम दिया जाता है मेनिंजेस। क्या कहते हैं, मेनिंजेस ऐसा कहते हैं। अब ये मेनिंजेस जो है ये तीन लेयर्स से बना हुआ है, तीन लेयर्स से बना हुआ है पूरा मिलके। अब ये तीन लेयर्स कौन-कौन से हैं? पहला लेयर है ड्यूरा मैटर। कौन सा मैटर? Dura mater. सेकंड वाला लेयर है एरैक्नॉइड, सेकंड वाला लेयर है एरैक्नॉइड, और तीसरा वाला जो लेयर है उसको हम बोलते हैं पाया मैटर या पिया मैटर। ऑलराइट, ये तीन लेयर्स है। अब इसके अंदर ये ड्यूरा मैटर जो है ये बाहर की लेयर है, आउटर मोस्ट। एरैक्नॉइड जो है ये मिडल लेयर है, बीच वाली लेयर, और सब में अंदर की लेयर इनर मोस्ट लेयर रहती है पिया मैटर। जैसे कि अब मैं अगर तुमको बताऊं, लेट सपोज ये अपना ब्रेन है, क्या है, ब्रेन है, ओके, ये ब्रेन है इस तरीके से ऐसा।
अब ब्रेन के अराउंड अगर मुझे तीन लेयर्स निकालना है, लेट सपोज ये कलर से बताए मैंने सेकंड लेयर और ये एक कलर से बताए मैंने लेयर नंबर थ्री। ओके, अब नंबर वन पे आउटर मोस्ट लेयर, ये पहला लेयर है आउटर मोस्ट लेयर जो कि है ड्यूरा मैटर। देन ये दूसरा लेयर है जो कि है एरैक्नॉइड। देन ये तीसरा पर्टिकुलर लेयर है सब में अंदर वाला, ये है pia mater. Dura mater, arachnoid, pia mater. Okay, ये तीनों क्या करते हैं, ब्रेन के अराउंड कवरिंग्स बनाते हैं और ये तीनों को मिलके क्या कहा जाता है, मेनिंजेस कहा जाता है। अब ड्यूरा मैटर और एरेक्नॉइड, ड्यूरा मैटर और एरेक्नॉइड, इसके बीच की स्पेस को हम कहेंगे सबड्यूरल स्पेस। क्या कहेंगे? Subdural space. इन दोनों के बीच में जो जगह है उसको नाम दिया जाता है subdural space, subdural space. Then arachnoid और पायामैटर, एरैक्नॉइड और पायामैटर, इसके अंदर ऐसा एक फ्लूइड भरा होता है और ये स्पेस को बोला जाता है सब arachnoid space. Sub arachnoid space ऐसा कहा जाता है। और इस सब एरैक्नॉइड स्पेस में कौन सा फ्लूइड रहता है? इसमें फ्लूइड रहता है CSF। CSF का फुल फॉर्म है cerebro spinal fluid, cerebrospinal fluid, CSF। ये CSF ब्रेन को जो है मॉइस्चराइज रखता है, गीला रखता है। दैट मींस हमारा ब्रेन सूखता नहीं है कि क्योंकि उसमें क्या है, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड है। जैसे हमें भी जो है ठंडी के दिनों में हम मॉइस्चराइजर लगाते हैं ताकि हमारी स्किन रूखे सूखे नहीं, मुरझाए नहीं, तो उसी तरीके से ब्रेन का मॉइस्चराइजर कौन है, वो है सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड। प्लस ये और क्या करता है, ये है शॉक एब्जॉर्बर। शॉक एब्जॉर्बर, अगर किसी को इलेक्ट्रिसिटी का इलेक्ट्रिक झटका लगता है तो ये झटके से बचने के लिए हमारा ब्रेन डैमेज नहीं होता, क्योंकि ये सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड क्या करता है, उस पर्टिकुलर शॉक को एब्जॉर्ब कर लेता है। ऑलराइट बच्चा लोग, तो ये हुआ मेनिंजिस का कंसेप्ट। ऐसे तीन लेयर्स जैसे ब्रेन के पास है तो इसको हम नाम देते हैं एज क्रेनियल मेनिंजिस। क्या नाम देते हैं? क्रेनियल मेनिंजिस, ऐसा नाम देते हैं। ऐसे ही तीन लेयर्स जो है स्पाइनल कॉर्ड के पास भी रहेंगे तो उसको नाम हम नाम देते हैं स्पाइनल मेनिंजिस।
क्या नाम देते हैं? Spinal meninges. ऑलराइट बच्चा लोग, लिख लिया सभी ने। बढ़ते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट की ओर। अब नेक्स्ट वाला कॉन्सेप्ट है H N S. H N S मतलब ही क्या? Human nervous system. Human nervous system है। अब ह्यूमन नर्वस सिस्टम जो है ये तीन तीन चीजों को मिलके बनती है। तो ये तीन पर्टिकुलर पार्ट्स है। पहला वाला है सी एन एस, दूसरा वाला है पी एन एस और तीसरा वाला है ए एन एस। सी एन एस को बोला गया है as the central nervous system. Central nervous system. PNS को बोला गया है, the full form is peripheral nervous system. Peripheral nervous system. और तीसरा वाला जो है इसको हम बोलते हैं autonomous nervous system. Autonomous nervous system ऐसा इसको कहा जाता है। अब ये तीनों जो पार्ट्स है इस तरीके से ऐसे the C N S, P N S and A N S, इसके बारे में देखते हैं। हमारे बॉडी में मैंने तुम्हें बताया था कि सेंट्रली बीच में क्या लोकेटेड रहता है, ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड। तो ये इसके दो पार्ट्स आ गए, पहला आ गया ब्रेन और दूसरा आ गया spinal cord. Brain and spinal cord किसमें आता है? सेंट्रल नर्वस सिस्टम में। देखो यहां पर इस तरीके से ऐसा ब्रेन है और इस तरीके से ये वाला क्या है? स्पाइनल कॉर्ड है। क्या है? Spinal cord. This one is the brain और ये क्या है? Spinal cord. अब ब्रेन के ऊपर जो बोनी कवरिंग होती है, बोन से बनी हुई कवरिंग, जिसकी वजह से हमें हार्ड फील होता है, ये बोनी कवरिंग को हम कहते हैं क्रेनियम। क्या कहते हैं? क्रेनियम। और स्पाइनल कॉर्ड के ऊपर जो बोनी कवरिंग रहती है इसको हम कहते हैं वर्टेब्रल कॉलम। क्या कहते हैं? Vertebral column. अब जो है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे आते हैं। पेरीफेरी मतलब क्या? सराउंडिंग में, आसपास में। अब यहां पे क्रेनियम से कुछ नर्व्स ऐसे निकलते हैं, या या पेयर नंबर वन या या पेयर नंबर टू, ओके। ऐसा करते करते कितने पेयर्स निकलते हैं क्रेनियम से? बारह पेयर्स। कितने पेयर्स? ट्वेल्व पेयर्स। तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में पहला पार्ट क्या आया?
जो पेरिफेरी में है क्रेनियल नर्व्स। कौन से नर्व्स? Cranial nerves. कितने पेयर्स? 12 पेयर्स। कितने पेयर्स? 12 पेयर्स। उसी तरीके से स्पाइनल कॉर्ड से भी ऐसे पेयर निकलते हैं। ये पेयर नंबर 1, पेयर नंबर 2, ऐसा करते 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 पूरे कितने 31 पेयर्स निकलते हैं। कितने? 31 पेयर्स। तो दूसरा पार्ट हुआ स्पाइनल नर्व्स। स्पाइनल नर्व्स ये कितने पेयर्स है? 31 पेयर्स है। कितने पेयर्स है? 31 पेयर्स है। Alright, that means peripheral nervous system में आया cranial nerves and spinal nerves. Cranial nerves कितने पेयर्स? 12 पेयर्स। स्पाइनल नर्व्स कितने पेयर्स? 31 पेयर्स। ऑलराइट, अब जो है ANS, autonomous nervous system. Autonomous nervous system में दो आते हैं। पहला है sympathetic nervous system, sympathetic nervous system, sympathetic nervous system, और दूसरा आता है parasympathetic nervous system, parasympathetic nervous system. अब सिंपैथेटिक का एक्शन कैसा है? सिंपैथेटिक का एक्शन है इंक्रीजिंग और पैरासिम्पैथेटिक का एक्शन है डिक्रीजिंग। कैसा है? डिक्रीजिंग। अब ऐसे कैसे? वेरी सिंपल, मैंने तुमको एक गिफ्ट दिया, अच्छे से रैप करके गिफ्ट दिया, लेकिन वो गिफ्ट जब तुमने खोला तो निकले कोबरा जी। जैसे ही कोबरा को तुमने देखा तुम्हारी सांसें तेज हो गई, ब्रीथिंग तेज हो गई, रेस्पिरेशन तेज हो गया, हार्ट बीट्स बढ़ गए। तो ये बढ़ने का, बढ़ने की वजह क्या है? Sympathetic nervous system. लेकिन वो कब कोबरा जो है अपने अपने रास्ते निकल गया। निकलने के बाद में भी क्या जिंदगी भर तुम्हारे हार्ट बीट बढ़े ही रहेंगे? नहीं, थोड़ी देर बाद जैसे सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी, हार्ट बीट भी नॉर्मल हो जाएंगी, सांसें भी नॉर्मल हो जाएंगी, क्योंकि बढ़ी हुई चीज क्या हो गई? कम हो गई। वो कम करने के लिए जो सिस्टम होती है वो है parasympathetic nervous system. As simple as that. Human nervous system में आया सेंट्रल नर्वस सिस्टम, सेंट्रल में आया brain and spinal cord, peripheral में आया cranial nerves and spinal nerves, autonomous में आया सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक। ये फ्लो चार्ट हमेशा याद में रखो, बायोलॉजी फ्लो चार्ट्स के जरिए पढ़ो, ट्री डायग्राम्स के जरिए पढ़ो, माइंड मैप्स के जरिए पढ़ो। इससे क्या होगा? कॉन्सेप्ट सिंप्लीफाई हो जाएगा, एक साथ में तुम चीजें कंपेयर कर पाओगे। ओके बच्चा लोग, भाई लोग, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट पे।
अब नेक्स्ट वाला जो है अगेन एक फ्लो चार्ट है जो कि है ह्यूमन ब्रेन का। किसका? ह्यूमन ब्रेन। ह्यूमन ब्रेन को साइंटिफिक नेम दिया जाता है एनसेफेलॉन। क्या नाम है? एनसेफेलॉन। एन का मतलब है इनसाइड और सिफेलिक का मतलब है हेड रीजन, मतलब हमारे हेड रीजन के अंदर क्या है? ब्रेन है। क्या है? ब्रेन। अब ह्यूमन ब्रेन के भी अगेन थ्री टाइप्स आते हैं, थ्री पार्ट्स आते हैं, आई मीन तीन पार्ट्स है। एफ बी फेसबुक नहीं, फोर ब्रेन, फोर ब्रेन। दूसरा एम बी मतलब मिड ब्रेन, मिड ब्रेन। और तीसरा वाला आया एच बी मतलब hind brain, fore brain, mid brain and hind brain. अब जो फोर ब्रेन का साइंटिफिक नेम है, इसका साइंटिफिक नेम है प्रोसेंसेफेलॉन, प्रोसेंसेफेलॉन। मिड ब्रेन का साइंटिफिक नेम है मेसेंसेफेलॉन, मेसेंसेफेलॉन। और हाइंड ब्रेन का साइंटिफिक नेम है रोम्बेनसेफेलॉन, रोम्बेनसेफेलॉन। ऐसे इसके नेम्स है, साइंटिफिक नेम। अब फोर ब्रेन में जो पार्ट्स आते हैं, पहला वाला पार्ट है ऑल्फैक्टरी लोब्स, ऑल्फैक्टरी लोब्स। ये जो लोब्स होते हैं ये रिलेटेड रहते हैं to the sense of smell, sense of smell मतलब हम कोई भी खाने को सूंघते हैं तो वो कोई भी पर्टिकुलर चीज को सूंघते हैं तो वो सुगंध है या दुर्गंध ये हमें पता भी चलता है, क्योंकि नाक के साथ में ब्रेन भी काम करता है। ब्रेन का कौन सा पार्ट बताता है कि ये सुगंध है या दुर्गंध? ऑल्फैक्टरी लोब बताते हैं। ऑलराइट, सेंस ऑफ स्मेल से रिलेटेड है। और डॉग्स में क्रिमिनल डॉग्स जो रहते हैं इनमें ऑल्फैक्टरी लोब बहुत ज्यादा डेवलप्ड रहते हैं, इसलिए वो सूंघ के ही जो है क्रिमिनल का पता लगा लेते हैं। Then the second particular part, दूसरा वाला पार्ट है इसका जो कि है डायएनसेफेलॉन। डायएनसेफेलॉन, डायएनसेफेलॉन जो एक रूम जैसा स्ट्रक्चर रहता है, और इस रूम जैसे स्ट्रक्चर में जिसने छत बनाया, रूफ बनाया, इसको हम कहते हैं एपिथैलेमस। क्या कहते हैं? एपिथैलेमस। जिसने वॉल बनाई, दीवारें बनाई, उसको हम कहते हैं थैलेमस।
और जिसने जमीन बनाई, फ्लोर बनाया, उसको हम कहते हैं हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस, क्योंकि एक रूम में क्या होता है? छत होती है, दीवारें होती है और जमीन होती है। छत किसने बनाई? एपिथैलेमस ने। दीवारें थैलेमस ने, जमीन हाइपोथैलेमस ने। अब इनका क्या फंक्शन होता है? जैसे कि हमें भूख लगती है तो समझता है डायनसेफेलॉन की वजह से, थर्स्ट लगती है तो प्यास लगती है तो ये हमें समझता है डायनसेफेलॉन के वजह से। अगर हम थक गए हैं मतलब फटीग, तो ये हमें डायनसेफेलॉन बताता है कि भाई अब तू थक गया है, तुझे रेस्ट लेने की जरूरत है। देन जो है स्वेटिंग मतलब पसीना आना, ये भी डायनसेफेलॉन के वजह से होता है। ओके, सारे पर्टिकुलर इमोशंस को कंट्रोल करना ये भी डायनसेफेलॉन करता है। जैसे किसी के लिए राग द्वेष भावना, किसी के लिए प्यार मोहब्बत इश्क की भावना, ओके, किसी के लिए गुस्सा, तो ये सारे जो इमोशंस है, भावनाएं हैं, इनको कंट्रोल करने वाला है डायनसेफेलॉन। अब जो है और भी बढ़ते हैं आगे, तीसरा पार्ट जो है ब्रेन का सब में इंपॉर्टेंट पार्ट है सेरेब्रम। क्या है? सेरेब्रम। तो ये जो सेरेब्रम है इसको कहते हैं ग्रेटर ब्रेन। क्या कहते हैं? ग्रेटर ब्रेन, बड़ा ब्रेन, क्योंकि ये ब्रेन का 85% एरिया ऑक्यूपाई करता है। सब में ज्यादा स्पेस कौन ऑक्यूपाई करता है? सेरेब्रम। ऑलराइट, अब जो है आते हैं मिड ब्रेन पे। मिड ब्रेन में पहला वाला पार्ट आया क्रूरा, क्रूरा, क्रूरा सेरेब्री। क्या आया? क्रूरा सेरेब्री, क्रूरा सेरेब्री आया। अब ये वाला part let suppose fore brain है और ये वाला पार्ट हाइंड ब्रेन है, तो इनको कनेक्टिंग स्ट्रक्चर जो है ऐसे बैंड्स, ये क्या होते हैं? क्रूरा सेरेब्री, जो फोर ब्रेन और हाइंड ब्रेन को क्या करता है? कनेक्ट करता है, वो है क्रूरा सेरेब्री। देन सेकंड वाला पार्ट आता है, सेकंड पार्ट मिड ब्रेन में आता है, वो है that is the particular corpora, corpora quadrigemina, corpora quadrigemina. अब कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो है यहां पे, इसके अंदर तुम देखोगे ऊपर ऐसे दो होते हैं बिगर और नीचे दो छोटे होते हैं स्मॉलर। तो ऊपर वाले दो जो है इसको हम कहते हैं सुपेरियर कॉलिक्युलाई। क्या कहते हैं? सुपेरियर कॉलिक्युलाई। और नीचे वाले जो दो है इसको हम कहते हैं inferior colliculi. Inferior colliculi. Superior colliculi क्या करता है? कोई भी चीज को रिस्पॉन्स देता है देखने के बाद, मतलब विजुअल रिस्पॉन्स। जैसे कि अगर तुम्हारे स्कूल के प्रिंसिपल बहुत स्ट्रिक्ट है और वो जैसे ही आए तुमने उनको देखा तो तुम पतली गली से निकल गए, सटक करके भाग गए। दैट मीन्स तुमने देख के चीजों को क्या किया? रिस्पॉन्स दिया। ये किसके वजह से हो पाता है? सुपेरियर कॉलिक्युलाई के वजह से। एक बैट्समैन है, उसने गेंद को आते हुए देखा तब जाके हिट किया। दैट मीन्स उसने देखने के बाद उसको हिट किया, विजुअल रिस्पॉन्स दिया। इसको ये किसके वजह से पॉसिबल है? सुपेरियर कॉलिक्युलाई के वजह से। लेकिन इंफेरियर कॉलिक्युलाई कैसा रिस्पॉन्स देता है? ऑडिटरी। ऑडिटरी मतलब सुनने के बाद। जैसे तुम्हारा नाम अगर पुकारा जाए तो तुम्हें पता चलता है कि मेरा नाम पुकारा है, मुझे जाना है। ऑलराइट, तो ये किस वजह से समझ पाते हो तुम? इंफेरियर कॉलिक्युलाई के वजह से। किसके वजह से? इंफेरियर कॉलिक्युलाई के वजह से। तो ये पार्ट आ गए मिड ब्रेन के। और फिर आता है अपना हाइंड ब्रेन। कौन सा brain? Hind brain. Hind brain में पहला पार्ट है सेरेबेलम। क्या है? सेरेबेलम। सेरेबेलम को बोला जाता है लेसर ब्रेन। कैसा ब्रेन? लेसर ब्रेन, छोटा दिमाग। ये ब्रेन का 11% एरिया ऑक्यूपाई करता है। ग्रेटर ब्रेन कौन है भाई लोग? ग्रेटर ब्रेन है सेरेब्रम, 85% एरिया ऑक्यूपाई करता है। ये सेरेब्रम है और ये बलम है, सेरेबेलम। ये कितना ऑक्यूपाई करता है? 11%। देन जो नेक्स्ट वाला आता है वो है pons varolii. Pons varolii, pons varolii जो है ये है respiratory rhythm centre. Respiratory rhythm centre मतलब हमारे सारे रेस्पिरेशन में हम इनहेल करते हैं फिर एक्सहेल करते हैं, अगेन इनहेल देन एक्सहेल, मतलब इसमें क्या है? रिदम है, तालमेल है। ये पॉन्स वेरोलाई के वजह से पॉसिबल हो पाता है। ऐसा नहीं inhale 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 again inhale exhale exhale, ऐसा नहीं होता। इनहेल एक्सहेल इनहेल एक्सहेल, ऐसा तालमेल रिदम पॉन्स वेरोलाई एस्टैब्लिश करता है। और तीसरा वाला पार्ट है यहां पे, दैट इज तीसरा वाला पार्ट जो कि है मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। क्या है? Medulla oblongata.
ये आगे कंटिन्यू करता है एज स्पाइनल कॉर्ड। अब क्या है पता है क्या कि मेरे राइट पार्ट ऑफ ब्रेन मेरे लेफ्ट साइड की एक्टिविटी को कंट्रोल करेगा और left part of brain right side की एक्टिविटी को कंट्रोल करेगा, क्योंकि क्या हुआ है, ऐसा क्रॉस कनेक्शन हुआ है। राइट पार्ट की नर्व लेफ्ट के पास जाती है, लेफ्ट की राइट के पास जाती है। ये क्रॉसओवर जहां पे होता है वो रीजन है मेड्यूला ऑब्लोंगेटा। तो ये जो मेड्यूला ऑब्लोंगेटा है वहां पे जो क्रॉसओवर होता है, ओके, उसको हम कहते हैं मेड्यूला क्रॉसओवर। इसके वजह से right side of brain controls the activities of left part of the body and left part of the brain controls the activities of right part of the body. Okay बच्चा लोग, सो ये है मस्त सा एक पर्टिकुलर कॉम्पैक्ट फ्लो चार्ट जिसके वजह से तुम्हारा कवर होता है ह्यूमन ब्रेन। अब ह्यूमन ब्रेन में सब में ज्यादा पार्ट जो ऑक्यूपाई करता है वो है सेरेब्रम, उसके बारे में हमें पढ़ना है। अब उसके पहले ये चार्ट को मस्त से ड्रॉ कर लो एवरीवन, स्क्रीनशॉट मारो। अब बढ़ते हैं आगे। अब मैं तुम्हें जो है यहां पे बताने जा रहा हूं अबाउट जो मैंने ब्रेन के बारे में पढ़ाया उसके बारे में मैं कुछ पढ़ाने जा रहा हूं। ऑलराइट, अब जो है coming on to this particular part, ये ब्रेन का जो डायग्राम है उसको देखते हैं। देखो ये डायग्राम को देखो, ध्यान से देखो एवरीवन। ओके, अब जो है ये डायग्राम में तुम्हें पता चलेगा कि ये डायग्राम में तुम्हें पता चलेगा यहाँ पे कि ये वाला पार्ट क्या है, फोर ब्रेन, दूसरा पार्ट है मिड ब्रेन, तीसरा पार्ट है हाइंड ब्रेन। जो ग्रेटर ब्रेन है वो है सेरेब्रम, कितना परसेंट एरिया ऑक्यूपाई करता है, 85%। लेसर ब्रेन क्या है, सेरेबेलम, कितना परसेंट ऑक्यूपाई करता है, 11%। फिर हमने देखा था हाइंड ब्रेन में पॉन्स वेरुलाई आता है, मेड्यूला ऑब्लोंगेटा आता है, वो आगे जाके कंटिन्यू करता है एज स्पाइनल कॉर्ड। क्या कंटिन्यू करता है, एज स्पाइनल कॉर्ड। हमने डायनसेफेलॉन में देखा था हाइपोथैलेमस एंड थैलेमस। और हमारे ब्रेन के अंदर एक ग्रंथि होती है, ग्लैंड होती है, मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड, उसको हम कहते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। ऑलराइट बच्चा लोग, हमारे ब्रेन के अंदर जो जो भी खाली जगह है जिसके अंदर सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड भरा हुआ है उसको हम कहते हैं वेंट्रिकल्स। क्या कहते हैं, वेंट्रिकल्स। हार्ट में भी आते हैं वेंट्रिकल्स और ब्रेन में भी आते हैं वेंट्रिकल्स। ऑलराइट, बढ़ते हैं आगे की ओर। अब जो है next particular slides please, yes, next वाले स्लाइड्स पे आते हैं।
Okay, yes, coming on to the next particular part. अब जो है हमें नेक्स्ट पार्ट लेना है यहाँ पे, जो कि है मैं तुम्हें बताऊंगा सेरेब्रम के बारे में। एक ही पार्ट हमें डिटेल में स्टडी करना है, दैट इज सेरेब्रम। कौन सा ब्रम? सेरेब्रम। इसी को हम डिटेल में स्टडी करेंगे। सेरेब्रम, सेरेब्रम, सेरेब्रम। सेरेब्रम को क्या बोला है भाई लोग? ग्रेटर ब्रेन। कितना परसेंट ऑक्यूपाई कर रहा है? 85%। अब ये ऐसा इतना वाला जो है ये सेरेब्रम है, तो इस सेरेब्रम को अगर मैं ऐसे दो पार्ट में काटता हूं तो ये वाले कहलाएंगे सेरेब्रल हेमिस्फीयर्स। इसको हम क्या बोलेंगे? Cerebral hemispheres, cerebral hemispheres. ये हो गया राइट पार्ट, ये हो गया left part, right and left cerebral hemisphere. जिसने इसको डिवाइड किया, जिसने इसको डिवाइड किया उसको हम कहते हैं लॉन्जिट्यूडिनल फिशर। लॉन्जिट्यूडिनल फिशर, फिशर मतलब जो है फिजन करने वाला पार्ट, सेपरेट करने वाला पार्ट। देन ये जिससे जुड़े हैं, ऐसे स्ट्रक्चर से जुड़े हुए ये, ये जुड़ाने वाले स्ट्रक्चर को हम कहते हैं corpus callosum. Corpus callosum, corpus callosum को क्या बोलते हैं? कमीशर। कमीशर मतलब ऐसी चीज दो, जो दो चीजों को कनेक्ट करती हो। क्या करती हो? कनेक्ट करती हो। ऑलराइट, तो ये है सेरेब्रम के बारे में। सेरेब्रम में जो बाहर का एरिया होता है, ये बाहर के एरिया को हम कहते हैं सेरेब्रल कॉर्टेक्स। सेरेब्रल कॉर्टेक्स ये कैसा एरिया है? आउटर एरिया, और इसके अंदर जाते हैं तो ये अंदर वाला जो एरिया होगा यहाँ पे वो रहेगा सेरेब्रल मेड्यूला। सेरेब्रल मेड्यूला ये जो है इनर साइड वाला पार्ट है। ऑलराइट, तो बाहर वाला पार्ट कौन से कलर का रहता है? ग्रे। ब्रेन बाहर से कैसा दिखता है? ग्रे, लेकिन अंदर से कैसा होता है? व्हाइट। कैसा होता है? व्हाइट। मेड्यूला व्हाइट होता है। ऑलराइट बच्चा लोग, this is all about the cerebrum. यहां पर हमने कवर किया ह्यूमन ब्रेन के सम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। बढ़ते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर स्लाइड की ओर। अब जो है हमें लेना है सेंसरी रिसेप्टर्स। क्या ले रहे हैं हम? Sensory receptors. Sensory receptors.
पहला वाला रिसेप्टर आता है फोटो रिसेप्टर। कौन सा receptor? Photo receptor. Photo receptor, ये रिसेप्टर कहां पे होता है? अपनी आंखों में होता है। कहां पे होता है? आंखों में, आईज। ये किस स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करता है? ये लाइट को रिस्पॉन्ड करता है। ये किसको रिस्पॉन्स देता है? लाइट को रिस्पॉन्स देता है। ओके, और हमारी आंखों में कौन से सेल्स होते हैं? हमारी आंखों में रहते हैं rod cells and cone cells. Rod के वजह से अपने को ब्लैक एंड व्हाइट कलर दिखते हैं, कोन सेल के वजह से हमें बाकी सारे कलर्स दिख पाते हैं। देन सेकंड वाला रिसेप्टर हम लेते हैं, ओके, फोटो रिसेप्टर। सेकंड वाला रिसेप्टर है फोनो रिसेप्टर। फोनो रिसेप्टर। अब फोन कहां पे लगाते हैं हम? कान पे। दैट मींस ये क्या है? ईयर से रिलेटेड है। ये किसके लिए होता है? फॉर हियरिंग, मतलब कोई भी चीज सुनने वाला receptor. Photo receptor, phono receptor. Then आया थर्ड वाला gustatory receptor. Gustatory receptor. Gustatory receptor हमारे टंग में होता है, जीभ में होता है, फॉर टेस्ट। कोई भी चीज को टेस्ट करने के बाद हमें समझता है कि ये कड़वा है, मीठा है, नमकीन है, ये इन रिसेप्टर के वजह से समझ पाते हैं हम। देन चौथा वाला रिसेप्टर है olfacto receptor. Olfacto receptor, olfacto receptor जो है ये नोज में रहता है और ये रहता है फॉर स्मेल, कोई भी चीज सूंघने के लिए। अभी हमने देखा था ऑल्फैक्टरी लोब्स डॉग्स में वेल डेवलप रहते हैं, इसलिए वो सारी चीजें फटाफट सूंघ लेते हैं। देन आता है next one, that is thermoreceptors. Thermoreceptors, thermoreceptors जो है ये स्किन में रहते हैं और ये जो है ये टेम्परेचर को समझते हैं कि चीजें हॉट है मतलब गर्म है या ठंडी है, इस वजह से हम समझ पाते हैं ये स्किन में रहते हैं। और एक रिसेप्टर है द लास्ट वन, जिसको हम कहेंगे tango receptors. Tango receptors, tango receptors भी हमारे स्किन में ही होते हैं और ये रहते हैं for touch and pressure. For touch and pressure. किसी ने तुमको टच किया, क्या किया? टच किया, जरा जरा touch me, touch me, touch me. Touch करने के बाद फील होता है कि किसी ने टच किया, स्पर्श हमें फील होता है, स्पर्शेंद्रिय है, तो उसको हम कहते हैं टैंगो रिसेप्टर्स। ये चार्ट सारे लोग मस्त से ड्रॉ कर लो एवरीवन। यस, अब हम आएंगे on to the next particular part.
नेक्स्ट पर्टिकुलर पार्ट, अब हमें स्टार्ट करना है एक मस्त वाला सिस्टम। हम एंटर कर रहे हैं केमिकल कोऑर्डिनेशन में। किसमें? केमिकल कोऑर्डिनेशन में। केमिकल कोऑर्डिनेशन, केमिकल्स के जरिए हमारे बॉडी में कैसे तालमेल होता है, इसके लिए जो है क्या रहते हैं, ग्लैंड्स रहते हैं, ग्रंथियां रहती है। दो त-, तीन तरीके की ग्रंथियां हमें देखने मिलेगी। एक है एक्सोक्राइन ग्लैंड्स, एक्सोक्राइन ग्लैंड्स, दूसरे वाले हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स, एंडोक्राइन ग्लैंड्स, और तीसरे वाले हैं हेटेरोक्राइन ग्लैंड्स, हेटेरोक्राइन ग्लैंड्स। अब जो है, जो एक्सोक्राइन ग्लैंड है, इनको ओपनिंग होती है। ओपनिंग होती है मतलब क्या होती है, डक्ट विथ डक्ट ओपनिंग होती है। जैसे हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स हो गए, इनमें ओपनिंग होती है, उसके वजह से ये सलाइवा छोड़ते हैं। जैसे स्वेट ग्लैंड्स हो गए, पसीना छोड़ने वाले ग्लैंड्स, ओके। सिबेशियस ग्लैंड्स हो गए, सिबेशियस ग्लैंड्स क्या छोड़ते हैं, सीबम। सीबम क्या होता है, एक पर्टिकुलर तरीके का वैक्स या ऑयली कवरिंग होता है, जिसमें भी सिबेशियस ग्लैंड ज्यादा है उसका फेस क्या हो जाता है, ऑयली। क्या हो जाता है, ऑयली। तो इनको ओपनिंग रहती है, ये आते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड में। जो डक्टलेस ग्लैंड है, डक्टलेस मतलब कोई ओपनिंग नहीं होती, वो उनका सिक्रीशन छोड़ते हैं। इनके सिक्रीशन को हम कहते हैं हार्मोन्स। क्या कहते हैं, हार्मोन्स। इसका एग्जाम्पल क्या आया, जैसे कि सब में छोटी ग्लैंड है बॉडी की, लेकिन सब में ज्यादा हार्मोन सिक्रीट करती है, पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड को क्या बोलते हैं, मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड। साइज में छोटी, एक्शन में मोटी। साइज उसका सब में छोटा है, लेकिन सब में ज्यादा हार्मोन्स रिलीज करती है, इस वजह से ओके उसको कहा गया master endocrine gland. Thyroid glands, adrenal glands, ये सारे एंडोक्राइन है क्योंकि ये हार्मोन्स रिलीज करते हैं। और हेटेरो मतलब क्या, exo plus endo, exo plus endo. इसमें कुछ पार्ट में डक्ट होते हैं, कुछ पार्ट में नहीं होते हैं। तो इसका एग्जाम्पल है पैनक्रियास। कौन सी क्रिया, पैनक्रियास। जैसे कि पैनक्रियास ऐसे लीफ शेप के होते हैं, इसके अंदर जो 99% पार्ट होता है ये एक्सोक्राइन होता है, इसके अंदर ओपनिंग्स रहते हैं, लेकिन ये 1% पार्ट जो है ये रहता है एंडोक्राइन। क्या रहता है, एंडोक्राइन। और इसको नाम दिया जाता है, 1% पार्ट को नाम दिया जाता है आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस।
Islets of Langerhans. Alright, तो ये हुए तीन तरीके के gland, exocrine, endocrine and heterocrine glands. Alright बच्चा लोग, बढ़ते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट की ओर। The next particular concept will go for, okay, अब जो है हमें लेना है यहां पे पहले एक पर्टिकुलर फिगर पे आते हैं हम लोग, ग्लैंड्स वाली फिगर। आजा भाई, यस आजा, ग्लैंड्स वाली फिगर ये इधर बैठी है। देखो यहाँ पे ये ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम है। हमारे ब्रेन में, हमारे ब्रेन में जो होती है, हमारे ब्रेन में, ब्रेन में तुम्हें देखने मिलेगा हाइपोथैलेमस रहता है, वो भी हार्मोन छोड़ता है, पीनियल बॉडी होती है और पिट्यूटरी ग्लैंड होती है। पिट्यूटरी को बोला है मास्टर एंडोक्राइन ग्लैंड। इधर नेक वाले रीजन में होती है थायराइड ग्लैंड, ओके, उसके नीचे ये है थाइमस ग्लैंड। यहां पर जो है किडनी के ऊपर क्या होती है, एड्रीनल ग्लैंड। देन ये जो ऐसा पर्टिकुलर लीफ जैसा स्ट्रक्चर है ये है पैनक्रियास का। देन मेल्स में जो मिलती है, मेल्स में वो है ये वाले टेस्टीज, और फीमेल में क्या मिलती है, ओवरी। क्या मिलती है, ओवरी। ये सारा है हमारा ह्यूमन एंडोक्राइन सिस्टम। ये सारे ग्लैंड्स है, अलग-अलग तरीके के हार्मोन्स रिलीज करते हैं। कौन सी ग्लैंड कौन सा हार्मोन रिलीज करती है वो अभी हम देखते हैं। ऑलराइट, बढ़ते हैं नेक्स्ट पर्टिकुलर स्लाइड्स की ओर। Yes, coming on to the next slides. Yes, अब जो है मैं लेने वाला हूं सब में पहले वाली ग्लैंड कौन सी है मुझे बोलो। सब में इंपॉर्टेंट ग्लैंड है अपनी पिट्यूटरी। कौन सी by? Pituitary by pituitary gland. Pituitary gland जो कि है master endocrine gland, pituitary gland. अब पिट्यूटरी ग्लैंड अगर मैं निकालूं तो वो कुछ ऐसे होती है, ऑलराइट, ऐसे होती है। इसका जो आगे वाला पोर्शन है, आगे वाला पोर्शन, एंटीरियर पोर्शन, इसको हम कहते हैं एडिनो हाइपोफिसिस। एडिनो हाइपोफिसिस। जो बीच वाला पोर्शन है इसको हम कहते हैं इंटरमीडिएट लोब। क्या कहते हैं? Intermediate lobe. और जो पीछे वाला पोर्शन है इसको हम कहते हैं न्यूरो हाइपोफिसिस।
न्यूरोहाइपोफिसिस। ऑलराइट, अब जो है हम देखने जा रहे हैं, सब में पहले अब यहां पर कनेक्टेड है ऐसा हाइपोथैलेमस। क्या है? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस जो है वो सारी चीजों को कंट्रोल करता है। जैसे मियां को कौन कंट्रोल करती है? बीवी। हर एक चीज के ऊपर कंट्रोल एस्टैब्लिश करती है। ओके, बच्चों को कौन कंट्रोल करती है? मां। वैसे इस पिट्यूटरी ग्लैंड को कौन कंट्रोल करता है? हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस ऐसा क्या करता है? हाइपोथैलेमस जो है दो तरीके की चीजें सिक्रीट करता है, एक है आरएफ और दूसरा है आईएफ। आरएफ का मतलब है रिलीजिंग फैक्टर, रिलीजिंग फैक्टर, और आईएफ का मतलब है इनहिबिटिंग फैक्टर, इनहिबिटिंग फैक्टर। जो रिलीजिंग फैक्टर है ये जब छूटा तभी पिट्यूटरी ग्लैंड अपने हार्मोन्स को रिलीज करेगी। ओके, अब हार्मोन ज्यादा का अगर रिलीज हो रहा है तो उसको क्या करना पड़ेगा? इनहिबिट करना पड़ेगा, स्टॉप करना पड़ेगा। तो उसको इनहिबिट करने के लिए ये हाइपोथैलेमस क्या रिलीज करता है? इनहिबिटिंग फैक्टर। क्या रिलीज करता है? इनहिबिटिंग फैक्टर। अब हम पार्ट वाइज देखेंगे। पहले ए पार्ट में हम देखेंगे एडिनोहाइपोफिसिस के कौन से हार्मोन है, बी पार्ट में हम देखेंगे इंटरमीडिएट लोब के कौन से हार्मोन है, और सी पार्ट में न्यूरोहाइपोफिसिस के कौन से हार्मोन्स है। ऑलराइट, बढ़ते हैं आगे भाई लोग। फर्स्ट वन, पहला वाला A part, hormones of adenohypophysis, hormones of adenohypophysis. Adenohypophysis किसका पार्ट है? पिट्यूटरी ग्लैंड का आगे वाला पार्ट। अब इसका पहला हार्मोन लेते हैं, हार्मोन नंबर वन। हार्मोन नंबर वन है जीएच, जिसको हम कहते हैं ग्रोथ हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन, या फिर इसी को कहा जाता है STH, that means somatotropic hormone. Somatotropic hormone, that means ये हार्मोन हमारी बॉडी की ओवरऑल ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। ओके, हमारी जो ग्रोथ होती है, हाइट, बॉडी वेट, मसल्स, ये ग्रोथ हार्मोन के वजह से होती है, जो कि एडिनोहाइपोफिसिस रिलीज कर रहा है। देन सेकंड वाला जो पर्टिकुलर हार्मोन ये रिलीज करती है वो है second hormone, that is TSH। TSH का फुल फॉर्म है थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन।
थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन। नाम ही बताता है कि ये क्या करता है, थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करता है। थायराइड ग्लैंड जो है गले में के रीजन में जो रहती है उसकी ग्रोथ कराता है, और ये थायराइड ग्लैंड्स जो है अपने हार्मोन रिलीज करेगी जिसको हम कहते हैं द पर्टिकुलर थायरॉक्सिन हार्मोन। कौन सा hormone? Thyroxine hormone. Alright, the next one, तीसरा पर्टिकुलर हार्मोन जो एडिनोहाइपोफिसिस रिलीज करता है, यह हार्मोन है ACTH। फुल फॉर्म है एड्रीनो कॉर्टिको ट्रॉपिक हार्मोन, एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन। ये हार्मोन जो है नाम के हिसाब से ही काम करेगा। ये किसके ऊपर काम करेगा? एड्रीनल ग्लैंड्स। एड्रीनल ग्लैंड्स किसके ऊपर होते हैं? किडनी के ऊपर होते हैं। और एड्रीनल ग्लैंड्स कौन सा हार्मोन रिलीज करेंगे? ये रिलीज करेंगे एड्रीनालिन, एड्रीनालिन। और दूसरा हार्मोन है नॉर एड्रीनालिन, नॉर एड्रीनालिन। एड्रीनालिन को बोला गया है इमरजेंसी हार्मोन। कौन सा हार्मोन? Emergency hormone. जब भी बॉडी में कोई चीज की बहुत ज्यादा इमरजेंसी होती है, स्ट्रेस वाली सिचुएशन है, तब ये रिलीज होता है। इमरजेंसी हार्मोन कौन सा है? एड्रीनालिन। उसको और एक नाम है एप, ओके, एपिनेफ्रिन। क्या नाम है? एपिनेफ्रिन। यह है तीसरा हार्मोन ऑफ द एडिनोहाइपोफिसिस। अब चौथा वाला जो कैटेगरी है, चौथा वाला कैटेगरी है गोनाडोट्रोपिन्स। गोनाडोट्रोपिन्स, गोनाडोट्रोपिन्स में पहला आता है द एफएसएच। एफएसएच मतलब follicle stimulating hormone, follicle stimulating hormone. ये फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन क्या करता है? मेल्स में अलग काम करता है, फीमेल्स में अलग काम करता है। मेल्स में ये क्या करेगा? मेल्स में ये करेगा स्पर्मेटोजेनेसिस, मतलब स्पर्म बनाने की प्रोसेस। जेनेसिस, स्पर्म किसके वजह से बनता है? फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन के वजह से। मेल में क्या बनता है? स्पर्म राजा बनता है। और फीमेल्स में ये क्या करता है? ओवरी को क्या करता है? मैच्योर करता है। क्या करता है? मैच्योर करता है। दैट मीन्स एक छोटी बच्ची भी अगर है दो साल की, उसमें भी ओवरीज है, लेकिन वो बच्चे पैदा कर सकते हैं क्या? नहीं, क्योंकि उसके अंदर एफएसएच नहीं है, कम मात्रा में है, इसलिए उसकी ओवरी मैच्योर नहीं है, इसलिए वो बच्चे पैदा नहीं कर सकती। तो हमने क्या देखा? हमने देखा यहां पर कि हार्मोन्स ऑफ एडिनोहाइपोफिसिस में growth hormone GH, STH somatotropic hormone, फिर देखा थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, फिर देखा एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन, फिर देखे गोनाडोट्रोपिन में पहला वाला एफएसएच, एफएसएच में ये है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, मेल्स में स्पर्म बनाने का काम करेगा, फीमेल्स में ओवरी को मैच्योर करने का काम करेगा। अब जो है लेते हैं इसी गोनाडोट्रोपिन में जो है सेकंड वाला हार्मोन, कौन सा? सेकंड वाला। फर्स्ट क्या है? एफएसएच। अब सेकंड वाला है एलएच। क्या है? एलएच। एलएच का फुल फॉर्म है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। क्या है? ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है। और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन भी मेल्स में अलग से काम करता है, फीमेल्स में अलग से काम करता है। ऑलराइट, तो ये ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन मेल में एक हार्मोन रिलीज करता है टेस्टोस्टेरोन। कौन सा? टेस्टोस्टेरोन। ये टेस्टोस्टेरोन के वजह से जो भी मेल्स है, जो भी बॉयज है, उनमें लड़कों वाले कैरेक्टर्स आते हैं, दाढ़ी, मूछ, okay, facial hair, pubic hair, okay, voice कैसी रहती है? रफ रहती है, शोल्डर्स ब्रॉड रहते हैं, कमर का रीजन नैरो रहता है। इन सारों ये किसके वजह से होता है? टेस्टोस्टेरोन के वजह से। ये मेंटेन करता है secondary sexual characters in males. और फीमेल्स में ये रिलीज करता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन रिलीज करता है प्रोजेस्टेरॉन। क्या रिलीज करता है? प्रोजेस्टेरॉन। प्रोजेस्टेरॉन को क्या बोलते हैं? Pregnancy hormone. इमरजेंसी हार्मोन कौन सा था? एड्रेनालिन या एपिनेफ्रिन। और प्रेगनेंसी मेंटेन करने वाला हार्मोन कौन सा है? प्रोजेस्टेरॉन। ऑलराइट, देन फीमेल्स में अब ये हो गया चौथा पार्ट। चौथे में हमने वन और टू देखा। अब आते हैं on to fifth part. Fifth part जो है यहां पर जो इसका है, ये फिफ्थ पार्ट में ये रिलीज कर रहा है P R L. P R L, P R L का फुल फॉर्म है प्रोलैक्टिन। प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन जो है ये सिर्फ फीमेल्स में रहता है। किसमें रहता है? फीमेल्स में। ये प्रोलैक्टिन क्या करता है? इसको बोलते हैं हार्मोन ऑफ मैटरनिटी, मतलब मां बनने वाला हार्मोन। इससे क्या होता है? मिल्क प्रोडक्शन, दूध बनाने का काम ये करेगा ब्रेस्ट में। Okay, prolactin hormone present in females only. जो ब्रेस्ट है, जो मैमरी ग्लैंड है, उसकी डेवलपमेंट इसके वजह से होती है। ऑलराइट, तो ये सारे हुए hormones of the adenohypophysis. One two three four, four में आया वन एंड टू और फिफ्थ वाला आया प्रोलैक्टिन। ऑलराइट बच्चा लोग, मेंशन कर लो इन सारी चीजों को। अब इसको करते हैं गायब। नाउ आते हैं नेक्स्ट वाले पार्ट पे, the B part. B part मैंने क्या कहा था? इंटरमीडिएट लोब। कौन सा lobe? Intermediate lobe. Intermediate lobe जो है पिट्यूटरी ग्लैंड का, वो एक हार्मोन सिक्रीट करता है जिसका नाम है एमएसएच। एमएसएच मतलब melanocyte stimulating hormone. Melanocyte stimulating hormone. ये मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन जो है ये क्या करता है? ये करता है मेलानिन का synthesis in the skin. Melanin synthesis in the skin. Melanin synthesis in skin. Skin में मेलानिन बनाने का काम करेगा। इतना याद में रखो, मेलानिन एक कलरिंग पिगमेंट है, जिसके अंदर ज्यादा मेलानिन रहेगा वो ज्यादा काला रहेगा, जिसके अंदर मेलानिन नॉर्मल है वो सांवला रहेगा, जिसके अंदर मेलानिन है ही नहीं या बहुत कम है वो पूरे गोरे चिट्टे रहेंगे। ऑलराइट, देन आते हैं सी पार्ट पे। सी पार्ट है अपना, that is the hormones of, hormones of posterior part neurohypophysis. Neurohypophysis, इसके अंदर भी कुछ हार्मोन्स आते हैं। पहला हार्मोन जो है यहां पर, that is the first one is oxytocin. Oxytocin, oxytocin को बोलते हैं बर्थ हार्मोन, बर्थ हार्मोन, या फिर इसी को बोला जाता है लव हार्मोन। ऐसा क्यों होता है कि एक छोटा बच्चा जो है जन्मा हुआ वो हमेशा मम्मी के पास ही क्यों जाना चाहता है? क्योंकि मम्मी से बच्चे में कौन सा हार्मोन गया? बर्थ हार्मोन, लव हार्मोन गया ऑक्सीटोसिन, और इसलिए उसको मां के प्रति क्या रहता है? आकर्षण रहता है, अट्रैक्शन रहता है, एफिनिटी रहती है, इमोशन रहता है। देन दूसरा वाला हार्मोन है यहां पे जो कि है वैसोप्रेसिन। वैसोप्रेसिन, ओके, वैसोप्रेसिन है, इसी को और एक नाम है एडीएच, मतलब anti diuretic hormone. Anti diuretic hormone है, और ये हार्मोन क्या करता है हमारे बॉडी में वाटर प्लस सॉल्ट इसका बैलेंस मेंटेन करने का काम करता है। ऑलराइट, ये हो गए A B C part, hormones of adenohypophysis, hormones of the intermediate lobe and hormones of न्यूरोहाइपोफिसिस। ऑलराइट बच्चा लोग, तो बच्चा लोग हमने अभी देखा पर्टिकुलरली एंडोक्राइन ग्लैंड, जिसके अंदर पहली एंडोक्राइन ग्लैंड हमने देखी हाइपोथैलेमस, जो कि रिलीज करती है releasing factor and inhibiting factor. दूसरी जो ग्लैंड देखी हमने वो थी पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड में तीन पार्ट्स देखे थे, पहला था एडिनोहाइपोफिसिस, दूसरा था इंटरमीडिएट लोब और तीसरा वाला जो था वो था द न्यूरोहाइपोफिसिस। इन सारों के हार्मोन्स हम देख चुके हैं। न्यूरोहाइपोफिसिस, इन सारों के हार्मोन्स हम देख चुके हैं। अब जो है हम आते हैं on to the next gland, तीसरी वाली ग्लैंड। तीसरी ग्लैंड है यहाँ पे पीनियल ग्लैंड। पीनियल ग्लैंड हमने देखा था ये ब्रेन रीजन में लोकेटेड रहती है। और पीनियल ग्लैंड कौन सी चीज सिक्रीट करती है? पीनियल ग्लैंड जो है ये हार्मोन सिक्रीट करती है जिसका नाम है मेलाटोनिन। मेलाटोनिन, मेलाटोनिन जो है इसको हम बोलते हैं स्लीपिंग हार्मोन। स्लीपिंग हार्मोन हमें जो है प्रॉपर नींद आना और हमारा बायोलॉजिकल क्लॉक मेंटेन करना। बायोलॉजिकल क्लॉक मतलब क्या कि सही समय से उठना, सही समय से सोना, सही समय से खाना, सही समय पे पढ़ाई करना, ये सारी चीजें होती है बायोलॉजिकल क्लॉक जो डिपेंड करती है पीनियल ग्लैंड के सिक्रीशन मेलाटोनिन पे। और तुम्हारी एज में क्या होता है, पीनियल ग्लैंड डेवलप होते रहती है, इसके वजह से बायोलॉजिकल क्लॉक डिस्टर्ब होता है। कभी भी उठ रहे हैं, कभी बहुत सो रहे हैं, कभी बहुत ज्यादा पढ़ रहे हैं, कभी कुछ भी नहीं कर रहे हैं, मूडी एटीट्यूड हो जाता है। ये हो गया पीनियल ग्लैंड के बारे में। अब फोर्थ वाली ग्लैंड जो हम पढ़ने वाले हैं दैट इज थायराइड ग्लैंड। हमारे नेक रीजन में जो रहती है thyroid gland, thyroid gland secrete करती है टी फोर हार्मोन। टी फोर को हम कहते हैं थायरॉक्सिन। क्या कहते हैं? थायरॉक्सिन। और ये सिक्रीट करती है टी थ्री हार्मोन। और एक हार्मोन ये सिक्रीट करती है जिसका नाम है कैल्सीटोनिन। कैल्सीटोनिन ये जो है पहले दो हार्मोन्स जो है ये हमारा जो है ग्रोथ कराते हैं, बॉडी का ग्रोथ कराते हैं और बीएमआर मेंटेन करते हैं। बीएमआर मतलब बेसल मेटाबॉलिक रेट, हमारे बॉडी में कितना मेटाबॉलिज्म हो रहा है, ओके, कितनी चीजें बन रही है, कितनी चीजें टूट रही है, उसके ऊपर तो डिपेंड करेगा कि अपनी ग्रोथ कितनी हो रही है। ऑलराइट बच्चा लोग, okay, everybody able to understand. तो ये जो कैल्सिटोनिन है, ये कैल्सिटोनिन क्या करता है, हमारा जो ब्लड है उस ब्लड में कैल्शियम के लेवल को कम करता है। क्या करता है? कैल्शियम के लेवल को कम करता है। क्योंकि ये कैल्शियम के लेवल को कम कर रहा है, इसलिए इस हार्मोन को हम कहते हैं हाइपोकैल्सेमिक हार्मोन। हाइपोकैल्सेमिक हार्मोन ऐसा हार्मोन जो कैल्शियम के लेवल को क्या करता है, कम करता है। किसमें करता है? ब्लड में कम करता है। देन थायराइड ग्लैंड के बाद में आते हैं फिफ्थ वाली ग्लैंड, जो कि है पैराथायरॉइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड के पीछे रहती है ये नेक वाले रीजन में, पैराथायरॉइड ग्लैंड। पैराथायरॉइड ग्लैंड का जो हार्मोन है वो है पीटीएच। पीटीएच का फुल फॉर्म है पैराथायरॉइड हार्मोन, पैराथायरॉइड हार्मोन। तो ये जो हार्मोन है ये हमारे ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर कैल्शियम के लेवल को बढ़ाता है, कैल्शियम के लेवल को बढ़ाता है। कैल्सिटोनिन क्या करता है? कैल्शियम के लेवल को कम करता है। पीटीएच क्या करता है? कैल्शियम के लेवल को बढ़ाता है, बढ़ाता है, इसलिए इसको बोलते हैं हाइपर कैल्सेमिक हार्मोन, हाइपर कैल्सेमिक हार्मोन ऐसा इसको कहा जाता है। तो ये हमने पढ़े पीनियल ग्लैंड का सिक्रीशन क्या है भाई लोग? Pineal gland, melatonin, thyroid gland, T four, T three and calcitonin, parathyroid gland, parathyroid hormone. दो हार्मोन जो एक दूसरे के ऑपोजिट है, calcitonin and PTH. Calcitonin blood में कैल्शियम को कम करता है, ये ब्लड में कैल्शियम को बढ़ाता है। ऑलराइट, बढ़ते हैं अगले पर्टिकुलर पॉइंट की ओर। इसको मैं क्लीन कर देता हूं। अब जो है नेक्स्ट वाली ग्लैंड लेंगे, थायराइड, पैराथायरॉइड के बाद में नेक्स्ट वाली ग्लैंड आ रही है यहां पे, जो कि है एड्रीनल ग्लैंड। कौन सी gland? Adrenal gland. Adrenal glands ये हमारे किडनीज के ऊपर होती है। ये अगर ऐसी किडनी है तो किडनी के ऊपर लोकेटेड रहेगी ये ग्लैंड, जो कि है एड्रीनल ग्लैंड। एड्रीनल ग्लैंड के अंदर भी क्या होता है, ये वाला जो रीजन है, ये वाला, ये बाहर वाला रीजन को हम कहते हैं एड्रीनल कॉर्टेक्स, एड्रीनल कॉर्टेक्स। और अंदर वाले रीजन को हम कहते हैं एड्रीनल मेड्यूला, एड्रीनल मेड्यूला ऐसा कहते हैं। अब देखते हैं hormones of, hormones of adrenal cortex, hormones of adrenal cortex. Cortex वाले रीजन में कौन से हार्मोन्स ये सिक्रीट करता है। अब इसके अंदर पहला आता है ए पार्ट, ये सिक्रीट करता है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स क्या करते हैं? कार्बोहाइड्रेट्स, देन प्रोटीन और फैट, इनका मेटाबॉलिज्म करते हैं एंड फैट का मेटाबॉलिज्म करते हैं। Carbohydrate, protein and fat metabolism. इसका एग्जाम्पल है ग्लूकोकॉर्टिकॉइड का कॉर्टिसोल। क्या एग्जाम्पल है? कॉर्टिसोल। देन जो है दूसरा वाला हार्मोन आता है यहाँ पे, तो सेकंड हार्मोन जो कि है मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स जो है इसका एग्जाम्पल है यहाँ पे एल्डोस्टेरॉन। एल्डोस्टेरॉन इसका एग्जाम्पल है भाई लोग। और मिनरलोकॉर्टिकॉइड क्या करता है? ये वाटर प्लस सॉल्ट के बैलेंस को मेंटेन करता है। वाटर प्लस सॉल्ट के बैलेंस को मेंटेन करता है हमारे बॉडी में। और तीसरा वाला आता है, ये है sex corticoids. Sex corticoids, sex corticoids जो है मेल्स में अलग काम करते हैं, फीमेल्स में अलग काम करते हैं। मेल्स के अंदर एसएससी डेवलप करना, एसएससी का फुल फॉर्म क्या है? सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स डेवलप करना इसका काम है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स। फीमेल्स में भी ये क्या डेवलप करता है? Secondary sexual character. जैसे मेल का secondary sexual character axial hair, pubic hair, okay, the beard, दाढ़ी मूछ, ये सारे, roughness of voice, broad shoulder, narrow कमर, ओके, ये सारा। लेकिन फीमेल का ऑपोजिट होता है। फीमेल में जो है तुम्हें मिलेगा वॉइस जो है वो काफी हाई पिच की रहती है, हाई फ्रीक्वेंसी की रहती है। फीमेल जब बोलती है तो ऐसा लगता है नाक में बोल रही है, ऑलराइट, क्योंकि उनका पिच ही हाई होता है। देन जो है फीमेल्स में शोल्डर कैसे रहते हैं? नैरो, कमर वाला रीजन कैसा रहता है? ब्रॉड। कमर वाला रीजन ब्रॉड क्यों रहता है? क्योंकि आगे जाके उनको बच्चा डिलीवर करना है, इसलिए वो रीजन ब्रॉडर रहता है। ऑलराइट, ये हुआ एड्रीनल ग्लैंड। एड्रीनल ग्लैंड में हमने देखा कि बाहर वाला एरिया है एड्रीनल कॉर्टेक्स, और एड्रीनल कॉर्टेक्स के hormones glucocorticoids, mineralocorticoids and sex corticoids. Okay, अब हम देखेंगे हार्मोन्स ऑफ एड्रीनल मेड्यूला। ये मेड्यूला के हार्मोन्स देखेंगे। इसको मारता हूं clean. Now hormones of, hormones of adrenal medulla, hormones of adrenal medulla.
अब एड्रीनल मेड्यूला जो है ये सिक्रीट करता है hormone called adrenaline, adrenaline and दूसरा hormone nor adrenaline, nor adrenaline. Adrenaline का मैंने दूसरा नाम बताया था, क्या था? एपिनेफ्रिन, एपिनेफ्रिन, इसी को हमने नाम दिया था इमरजेंसी हार्मोन, इमरजेंसी हार्मोन। सारी चीजें याद में रखा करो। इमरजेंसी हार्मोन आया तो क्या आएगा? एड्रेनालिन। ओके, देन जो है अगर लव हार्मोन आया, बर्थ हार्मोन आया तो क्या आएगा? ऑक्सीटोसिन, मैटरनिटी का हार्मोन, ओके, मिल्क प्रोडक्शन वाला प्रोलैक्टिन, पीआरएल। ओके, ये हुए एड्रीनल मेडुला के कुछ पर्टिकुलर हार्मोन्स। ओके, ये हार्मोन क्या करते हैं? ये सारे अलग-अलग से फीलिंग्स जैसे एंगर, गुस्सा, फियर, डर, ओके, देन इमोशंस, इमोशंस, इन सारी चीजों को कंट्रोल करते हैं। ऑलराइट बच्चा लोग, देन एक और ग्लैंड है यहां पर, ये हो गया एड्रीनल ग्लैंड के बारे में। अब नेक्स्ट वाली जो ग्लैंड है वो है यहां पर, that is thymus gland. Thymus gland, thymus gland जो है it is present only in children, present only in children. बच्चों में ही ये ग्लैंड प्रेजेंट रहती है, ग्रंथि प्रेजेंट रहती है। जैसे जैसे हम बड़े होते हैं ये ग्लैंड छोटी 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 होती जाती है और गायब हो जाती है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसका जो सिक्रीशन है वो हार्मोन है थाइमोसिन, और थाइमोसिन क्या देता है? इम्यूनिटी देता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता देता है। जो नए बच्चे ज-, जो जन्मते हैं उनको रोग प्रतिकार शक्ति की सब में ज्यादा जरूरत होती है, क्योंकि उनके सारे सिस्टम्स वीक होते हैं, तो उनको रोग प्रतिरोधक क्षमता जिससे मिलती है वो है thymus gland. Alright, next वाला ग्लैंड लेते हैं। The next gland is pancreas. Pancreas. अब पैनक्रियाज के बारे में मैंने तुम्हें बोला था ऐसी लीफ जैसी ग्लैंड होती है, इसका 99% पार्ट एक्सोक्राइन होता है, 1% पार्ट एंडोक्राइन रहता है। ये 1% पार्ट को हम कहते हैं islets of Langerhans, islets of Langerhans. It's islets of Langerhans में तीन तरीके के सेल्स होते हैं, alpha cells, beta cells and delta cells. Alpha cells secrete करते हैं एक हार्मोन जिसको हम कहते हैं द ग्लूकागॉन। क्या सिक्रीट करता है ये? ग्लूकागॉन। बीटा सेल सिक्रीट करते हैं इंसुलिन, इंसुलिन। और डेल्टा सेल सिक्रीट करते हैं सोमैटोस्टैटिन, सोमैटोस्टैटिन। अब ग्लूकागॉन क्या करता है? हमारे ब्लड के अंदर के ग्लूकोज के लेवल को, ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल को बढ़ाता है। ग्लूकोज लेवल को बढ़ा रहा है, इसलिए इसको हम बोलेंगे हाइपरग्लाइसेमिक। हाइपरग्लाइसेमिक। इंसुलिन क्या करता है? ब्लड के अंदर के ग्लूकोज लेवल को कम करता है। जिसको भी डायबिटीज है, डायबिटीज में क्या होता है कि ब्लड के अंदर शुगर लेवल बढ़ जाता है, तो इंसुलिन का इंजेक्शन देते हैं, क्योंकि इंसुलिन क्या करेगा, ब्लड के अंदर के जो ग्लूकोज है उसको कम करेगा। कम कर रहा है, इसलिए ये कैसा है? हाइपोग्लाइसेमिक। कैसा है? हाइपोग्लाइसेमिक। और इन अल्फा और बीटा सेल के ऊपर जो कंट्रोल स्टैब्लिश करेगा वो है सोमैटोस्टैटिन। ये क्या करता है? ये दोनों हार्मोन्स के सिक्रीशन को कंट्रोल करता है। ये वाली ग्लैंड हुई पैनक्रियाज। कौन सी ग्लैंड? पैनक्रियाज। उसके बाद में एक और ग्लैंड है यहां पे जो कि है ओवरीज। फीमेल्स में मिलती है ओवरीज, ओके। और ओवरीज जो हार्मोन सिक्रीट करती है उसके अंदर आएगा फर्स्ट वन ईस्ट्रोजन। ईस्ट्रोजन जो फीमेल के सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को मेंटेन करेगी। और दूसरा हार्मोन है प्रोजेस्टेरॉन। प्रोजेस्टेरॉन को हमने कौन सा हार्मोन बोला था? प्रेगनेंसी हार्मोन। जो प्रेग्नेंट लेडी रहती है उसमें प्रोजेस्टेरॉन ज्यादा रहता है, pregnancy hormone. Okay, then last वाली ग्लैंड है यहां पे जो कि है टेस्टीज। टेस्टीज जो है प्रेजेंट रहती है मेल्स में, और मेल्स में ये सिक्रीट करती है हार्मोन कॉल्ड टेस्टोस्टेरॉन, जो कि मेल के सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स को मेंटेन करेगा। ऑलराइट बच्चा लोग, ओके भाई लोग, यहां पर हमने सारे ग्लैंड्स कवर किए, जैसे कि हाइपोथैलेमस हमने लिया, ओके, ब्रेन के अंदर पिट्यूटरी ग्लैंड हमने लिया, पिट्यूटरी ग्लैंड के तीन पार्ट्स देखे, adenohypophysis, anterior, intermediate lobe and neurohypophysis, उनके हार्मोन्स देखे। फिर हम आए पीनियल ग्लैंड पे, फिर हम आए on to thyroid gland, parathyroid gland, thymus gland, then pancreas, then हमने लिया पर्टिकुलरली यहाँ पे ovaries in females and testes in males. अब लेते हैं हार्मोनल डिसऑर्डर्स। हार्मोनल डिसऑर्डर्स, हार्मोन कम ज्यादा जब होते हैं तो ये डिसऑर्डर्स होते हैं। पहला जो डिसऑर्डर जो हम स्टडी करने जा रहे हैं वो है ड्वार्फिज्म।
ड्वार्फिज्म। ड्वार्फिज्म जो है, जब ग्रोथ हार्मोन कम सिक्रीट होता है तो ड्वार्फिज्म आता है, लोगों की हाइट नहीं बढ़ती, वो छोटे रहते हैं, सर्कस में उनको यूज किया जाता है क्लाउन बोल के। ऑलराइट, तो ये है ड्वार्फिज्म, हाइट वेट सब कम रहना। देन सेकंड वाला है जिजैंटिज्म। जिजैंटिज्म, जिजैंटिज्म में क्या होता है, ग्रोथ हार्मोन बहुत ज्यादा सिक्रीट होता है और इसके वजह से वो इंसान की हाइट 6 फुट के ऊपर रहेगी, वो इंसान हट्टा कट्टा भी रहेगा, उसके बॉडी के ऊपर पूरे हेयर ग्रोथ बहुत ज्यादा रहेगी, उसको हम बोलेंगे जिजैंटिज्म। देन तीसरा है गॉइटर। गॉइटर मतलब क्या, गलगंड, जिसके अंदर क्या होगा, गॉइटर में आयोडीन की कमी के वजह से ये होता है, आयोडीन की कमी के वजह से ये होता है और आयोडीन की कमी के वजह से थायरॉक्सिन सिक्रेट नहीं हो पाता और इसीलिए थायराइड ग्लैंड वाला एरिया एनलार्ज हो जाता है। There is swelling, swollen neck वाली कंडीशन हमें इसमें देखने को मिलेगी। और एक हार्मोन, और एक पर्टिकुलर डिसऑर्डर है जिसको हम बोलते हैं diabetes mellitus. Diabetes mellitus, diabetes mellitus में क्या होता है कि ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल जो है वो काफी बढ़ जाता है, शुगर लेवल बढ़ जाता है। इसके ट्रीटमेंट के लिए क्या दिया जाता है, इंसुलिन इंजेक्शन, इंसुलिन के इंजेक्शंस दिए जाते हैं। ऑलराइट भाई लोग, ये हुए कुछ इंपॉर्टेंट डिसऑर्डर्स। अब हम आते हैं on to the part that is the coordination in plants. Plants में कैसे तालमेल रहता है, Coordination in plants. प्लांट्स के अंदर मूवमेंट्स होते हैं और दो तरीके के मूवमेंट है यहाँ पे। एक है seismonastic, seismonastic movement, seismonastic movement, okay, और यहां पर पहला सीस्मोनास्टिक, नास्टिक मूवमेंट में, और दूसरा आया थर्मोनास्टिक मूवमेंट, थर्मोनास्टिक मूवमेंट। अब सीस्मोनास्टिक मूवमेंट जो है ये टच से होती है, किससे, टच से। जैसे कि एक प्लांट है जिसका नाम है छुई मुई, छुई मुई, जिसको हम बोलते हैं touch me not plant, touch me not plant, okay, जिसका जो पर्टिकुलर साइंटिफिक नेम है वो है मिमोसा पुडिका, मिमोसा पुडिका। ये प्लांट को जैसे ही हम टच करते हैं तो वो पूरा श्रिंक हो जाता है। ऑलराइट, देन निक जो पर्टिकुलर मूवमेंट है थर्मोनास्टिक, ये टेम्परेचर रिलेटेड होती है और टेम्परेचर अगर ज्यादा रहा तो फ्लावर ओपन होता है और टेम्परेचर अगर कम रहा तो फ्लावर क्लोज होता है। क्या होता है? क्लोज होता है। ऑलराइट, थर्मोनास्टिक मूवमेंट। देन आया तीसरा वाला फोटोनास्टिक मूवमेंट। फोटोनास्टिक मूवमेंट, अगर दिन है, सनलाइट अगर मिल रही है तो फ्लावर ओपन होता है, फ्लावर ओपन होता है। और अगर डार्क वाली कंडीशन है, सनलाइट नहीं है, तो फ्लावर क्लोज होता है। क्या होता है? क्लोज। अब जैसे मैंने सीस्मोनास्टिक का एग्जाम्पल क्या बताया, सीस्मोनास्टिक का एग्जाम्पल है छुई मुई, टच मी नॉट या मिमोसा पुडिका। वैसे थर्मोनास्टिक का जो एग्जाम्पल है वो है ट्यूलिप। क्या एग्जाम्पल है? ट्यूलिप का फ्लावर। और फोटोनास्टिक जो है इसका एग्जाम्पल है dandelion flower, dandelion flower. Okay, अब आते हैं हम सेकंड वाली मूवमेंट पे। सेकंड वाली जो मूवमेंट है उसको हम बोलेंगे the tropic movements. Tropic movements. जैसे कि पहली वाली मूवमेंट आई फोटोट्रॉपिक मूवमेंट। फोटोट्रॉपिक मूवमेंट जैसे कि जहां से सूरज की रोशनी आ रही है उस तरफ प्लांट बढ़ता है। दैट मीन्स ये मूवमेंट कहां होती है? Towards sunlight, towards sunlight, sunlight की ओर मूवमेंट हो रही है। Then second is geotropic. Geotropic ये जो है कहां पे मूवमेंट हो रही है? टुवर्ड्स ग्रेविटी, जमीन के तरफ मूव करते हैं। कौन? रूट्स। कौन? रूट्स। देन आया थर्ड हाइड्रोट्रॉपिक मूवमेंट। हाइड्रोट्रॉपिक मतलब क्या? ये होते हैं मूव जहां पर ज्यादा पानी अवेलेबल है वो साइड में। ओके, देन आता है कीमोट्रॉपिक मूवमेंट। कीमोट्रॉपिक मूवमेंट जैसे कि पोलन ट्यूब जो है वो उसी साइड में ग्रो करता है जहां पर जो है ओव्यूल रहता है। क्या रहता है? ओव्यूल। फीमेल ऑर्गन के साइड में पोलन ट्यूब ग्रो करता है। एक बार रिपीट कर रहा हूं इसको, simple one, seismonastic, thermonastic, photonastic. Seismonastic touch से रिलेटेड, थर्मो टेम्परेचर से रिलेटेड, ओके, फोटो लाइट से रिलेटेड। इसका एग्जाम्पल छुई मुई, थर्मोनास्टिक का ट्यूलिप, फोटोनास्टिक का डैंडेलियन फ्लावर। फोटोट्रॉपिक सनलाइट की तरफ मूवमेंट, जियोट्रॉपिक ग्रेविटी के तरफ मूवमेंट, हाइड्रोट्रॉपिक पानी की तरफ, कीमोट्रॉपिक केमिकल्स के तरफ, जैसे पोलन ट्यूब ओव्यूल के केमिकल्स की तरफ मूव करता है। ऑलराइट, अब लेते हैं लास्ट वाला part, that is plant hormones. Plant के हार्मोन्स, प्लांट के जो हार्मोन्स है इसके अंदर प्लांट के हार्मोन्स को हम कहते हैं फाइटो हार्मोन्स, फाइटो हार्मोन्स ऐसा कहते हैं। अब प्लांट के हार्मोन्स में दो कैटेगरी आते हैं। एक कैटेगरी जो है वो है plant growth promoters. Plant growth promoters जो प्लांट की ग्रोथ को बढ़ावा देंगे, ओके, ये ग्रोथ को प्रमोट करेंगे। और दूसरी कैटेगरी है प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर्स। इनहिबिटर्स ये क्या करते हैं? प्लांट की ग्रोथ को कम करते हैं। क्या करते हैं? कम। तो पहला कैटेगरी जो है प्लांट ग्रोथ प्रमोटर, इसके अंदर आया पहला हार्मोन ऑक्सिन। क्या आया? ऑक्सिन। दूसरा वाला हार्मोन आया जिब्रेलिन, जिब्रेलिन। और तीसरा वाला हार्मोन आया साइटोकाइनिन, साइटोकाइनिन। ओके, और प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर में जो हार्मोन आते हैं, पहला वाला है आबा। आबा का मतलब है एब्सिसिक एसिड, एब्सिसिक एसिड। इस हार्मोन को बोला जाता है स्ट्रेस हार्मोन, स्ट्रेस हार्मोन। और देन आता है इथाइलिन। ये ऐसा प्लांट हार्मोन है जो गैस स्टेट में रहता है और ये फल को पकाता है, इसलिए इसको बोलते हैं फ्रूट राइपनिंग हार्मोन, फल को पकाने वाला हार्मोन। ऑलराइट भाई लोग, यहां पर हम कवर कर चुके हैं द थियरी। अब हम आएंगे एमसीक्यूज के ऊपर। अब देखो कैसे फटाफट एमसीक्यूज सारे सॉल्व होते जाते हैं। यस यस यस, चलो वन बाय वन रीड करते हैं और फटाफट सॉल्व करते जाते हैं इसको। ओके, रीड करेंगे और सॉल्व करते जाएंगे। Pen, which colour? Let's go for red colour. Okay, इनमें से कौन से हार्मोन को बर्थ हार्मोन बोला गया है या मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन बोला गया है? बर्थ हार्मोन अभी हमने देखा था ऑक्सीटोसिन। क्या है? Oxytocin is the birth hormone. Then the directional movement और orientation of plant part towards light. Light के तरफ मूव कर रहा है तो क्या होगा? फोटोट्रोपिज्म। क्या होगा? फोटोट्रोपिज्म, फोटोट्रोपिज्म होगा। ओके, देन नेक्स्ट वाले question, seismonastic movement are shown by which plant? अभी मैंने बताया था seismonastic touch me not plant, जिसको हम बोलते हैं छुई मुई plant, Mimosa pudica. Then which part of human brain is more developed in comparison to others? हमारे में सब में ज्यादा पार्ट जो डेवलप्ड है वो है सेरेब्रम, 85% एरिया ऑक्यूपाई करता है और उसको बोलते हैं greater brain.
नेक्स्ट वन, दो सिस्टम्स जो एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते हैं, ओके, एक ऑर्गन को इन्फ्लुएंस करते हैं, जैसे कि sympathetic and parasympathetic, opposite action है। सिंपैथेटिक का बढ़ाने का एक्शन है, पैरासिम्पैथेटिक का कम करने का एक्शन है, बताया था तुम्हें। Islets of Langerhans secrete insulin and, मैंने बोला था वो तीन सिक्रीट करते हैं, इंसुलिन, ग्लूकागॉन एंड सोमैटोस्टैटिन। तो इसका आंसर आ गया glucagon. Then the next one, which of the following is not an involuntary action? नहीं है, मतलब हमारे काबू में है। हम किसको काबू में रख सकते हैं? चीविंग को, चबाने वाले एक्शन को हम काबू में रख सकते हैं, बाकी चीजों को हम काबू में नहीं रख सकते। हमारे बॉडी का सब में बड़ा सेल कौन सा है? नर्व सेल, जिसको हम कहते हैं न्यूरॉन। क्या कहते हैं? Neuron. Then master gland in the body, हमारी बॉडी की सब में छोटी ग्लैंड लेकिन सब में ज्यादा हार्मोन सिक्रीट करने वाली ग्लैंड जो कि है पिट्यूटरी ग्लैंड। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है अबाउट रिसेप्टर्स? गस्टेटरी जो है वो टेस्ट को डिटेक्ट करता है और ऑल्फैक्टरी जो है ये स्मेल को डिटेक्ट करता है। ओके, पढ़ा है सारा पार्ट थ्योरी में भाई लोग। इसमें से कौन सी ग्लैंड अनपेयर्ड रहती है, मतलब दो नहीं रहती है। ओके, देखो किडनी दो है तो एड्रिनल ग्लैंड भी हो गए दो, टेस्टिस दो, ओवरी दो, लेकिन पिट्यूटरी ग्लैंड अकेली है। कैसी? अकेली, सिंगल ग्लैंड। तो इसका आंसर है पिट्यूटरी। पोलन ट्यूब जब ओव्यूल के तरफ मूव करता है तो ओव्यूल क्या छोड़ती है? केमिकल्स। तो इसको हम कहेंगे कीमोट्रोपिज्म। क्या कहेंगे? Chemotropism. Then the next one, ऐसी ग्लैंड बताओ जो एक्सोक्राइन भी और एंडोक्राइन भी, मतलब हमें बताना है हेटेरोक्राइन ग्लैंड कौन सी है, तो आंसर आएगा पैनक्रियाज। 99% पार्ट एक्सोक्राइन, 1% पार्ट एंडोक्राइन। इसमें से कौन सी ऐसी ग्लैंड है जो कोई हार्मोन सिक्रीट नहीं करती? कोई हार्मोन सिक्रीट नहीं करने वाला स्प्लीन है, बाकी सारे जो है हार्मोन सिक्रीट करते हैं। ऑलराइट, ओके, अब जो है बढ़ते हैं आगे। A doctor advised a patient to take an injection of insulin because, insulin का इंजेक्शन लेने बोला गया क्योंकि उसके ब्लड में शुगर लेवल क्या है, ज्यादा है। His sugar in blood was high. Insulin उसको कम कर देगा शुगर के लेवल को। Human nervous system is made up of special cells called neurons. Neurons से बना हुआ है। Then largest number of cell body of neuron in our body is found in, सब में ज्यादा न्यूरॉन्स कहां पर मिलते हैं, सेल बॉडी कहां पे मिलते हैं? ब्रेन में।
Function of cerebellum, cerebellum का फंक्शन क्या है? थिंकिंग, हियरिंग, सीइंग, ये सारा सेरेब्रम में आता है। ओके, इंटेलिजेंस, सारी चीजें, लेकिन हमारा बॉडी पोस्चर मेंटेन करना ये सेरेबेलम का काम है। Then which part of human brain controls body temperature? Hypothalamus जो है अपने बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। Then the sensation of sight in human brain is perceived by which lobe? Occipital lobe. हमारे जो है ब्रेन, ब्रेन में अलग-अलग लोब होते हैं, इसको हम बोलते हैं फ्रंटल लोब, इसको हम बोलते हैं टेम्पोरल लोब, बीच वाले को बोलते हैं पराइटल, और पीछे वाला होता है ऑसिपिटल। क्या होता है? ऑसिपिटल। और ये जो पीछे वाला ऑसिपिटल होता है, यहां पे अगर लग जाए तो हमारी रोशनी भी जा सकती है, हम अंधे हो सकते हैं, क्योंकि ये किससे कनेक्टेड है? टू दी साइट, मतलब देखने से कनेक्टेड ये वाला पीछे का लोब रहता है ऑसिपिटल। हमारे ब्रेन की आउटर मोस्ट कवरिंग क्या है? ड्यूरा मैटर है। स्पाइनल कॉर्ड किससे ओरिजिनेट होती है? मेड्यूला से। मेड्यूला आगे जाके बनता है स्पाइनल कॉर्ड। देन हमारे इसमें सब में बड़ी क्रेनियल नर्व कौन सी है? सब में बड़ी क्रेनियल नर्व का नाम है वेगस। हमने देखा था क्रेनियल नर्व्स कितने होते हैं? 12 पेयर्स होते हैं, 12 पेयर, उसमें वेगस सब में बड़ी नर्व होती है। स्पाइनल नर्व्स कितने होते हैं हमारे में? मैंने बताया था 31 पेयर्स होते हैं। Movement of organism, uh, plant organs towards gravity, gravity की तरफ है तो जियोट्रॉपिज्म। पोलन ट्यूब ग्रो कर रही है ड्यूरिंग फर्टिलाइजेशन, ये किसका एग्जाम्पल है? कीमोट्रॉपिज्म का एग्जाम्पल है। Okay, which of the following plant exhibits negative phototropism, मतलब सनलाइट की तरफ मूव नहीं करता। कौन नहीं मूव करते? रूट, क्योंकि रूट ग्रेविटी की तरफ मूव करते हैं। Then which of the following is a plant hormone? Cytokinin एक प्लांट हार्मोन है, बाकी सारे ह्यूमंस में है। Cell division is initiated by, cell division कराना ये साइटोकाइनिन का काम है। साइटो मतलब सेल, काइनेसिस मतलब डिवीजन, सेल डिवीजन कराना। हार्मोन्स जो ग्रोथ को सप्रेस करते हैं, मतलब ग्रोथ को रोकते हैं, इसमें दो नाम मैंने बताए थे, आबा और इथिलिन। तो इसके अंदर कहा आया, ये आया आबा, एब्सिसिक एसिड। देन ऐसा जो फ्रूट को राइपन करने के लिए यूज किया जाता है, पकाने के लिए, fruit ripening hormone is ethylene. Hormone जो प्रिपेयर करता है ह्यूमन बॉडी को, ओके, इमरजेंसी के दौरान, emergency hormone adrenaline, progesterone pregnancy hormone. Then progesterone and relaxin ये कौन छोड़ता है? ओके, ये छोड़ते हैं ओवरीज। ओके, रिलैक्सिन जो है ये जब बेबी की डिलीवरी होती है तो कमर के मसल्स को रिलैक्स करता है, लिगामेंट्स को रिलैक्स करता है ताकि नॉर्मल डिलीवरी हो। Diabetes in human is cause due to, okay, diabetes जो है इंसुलिन के वजह से होती है। Alright, growth hormone is produced by, growth hormone कौन रिलीज करता है? पिट्यूटरी का एंटीरियर लोब एडिनोहाइपोफिसिस। ऑलराइट बच्चा लोग, यहां पर हमारा सेशन होता है एंड, चैप्टर होता है and, control and coordination humans में भी और प्लांट्स में भी। उम्मीद करता हूं तुम सभी लोगों को सेशन पसंद आया होगा। ऑलराइट, सारे लोग study tight full day and night, जियो बिंदास, पढ़ो झकास, क्योंकि Rankers लाया है आपके लिए कुछ खास। Stay happy, stay connected, bye bye.